Hello my dear students, welcome to RPM Rectifying Physics Minds. मैं sujeet kumar आपके साथ electrostatics के लेक्चर नंबर 10 में हम लोग पहुंच चुके हैं। अगर आप इसके पहले के लेक्चर्स को नहीं देखे हैं तो आई बटन में क्लिक करके या फिर डिस्क्रिप्शन में लिंक को क्लिक करके वो सारे लेक्चर्स को आप देख ले, वो सारे लेक्चर्स के साथ रूबरू हो जाएं। तो इस लेक्चर में हम लोग जैसा कि continuous charge distribution के कारण Electric field intensity calculate कर रहे हैं, तो इसमें भी वैसा ही करेंगे, लेकिन इस बार हमारे पास Rod और Circular Arc होगा, उसके कारण Electric field intensity हम लोग कैलकुलेट करेंगे। और Rod और Ring मतलब Circular Arc based कितने सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हो सकते हैं, हाई लेवल से का क्वेश्चन हो या फिर लो लेवल का क्वेश्चन हो, चाहे सिंपल क्वेश्चन हो, कुछ भी कहें तो कितने टाइप के क्वेश्चंस हो सकते हैं, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस क्या हो सकते हैं और किस टाइप के क्वेश्चंस एग्जाम में आएंगे, उन सारे क्वेश्चंस पे हम लोग पीएचडी करेंगे। तो चलिए, तो so get ready to accelerate your learning with full of energy, with full of excitement. Let's start. तो सबसे पहले हम लोग इसमें पढ़ेंगे electric field intensity due to uniformly charged finite rod. ठीक है, फाइनाइट Rod कह सकते हैं या फिर लाइन चार्ज कह सकते हैं। लाइन चार्ज के लिए Electric field intensity के वैल्यू निकालेंगे हम लोग। और देखिए कहाँ पे निकालना है, मैं यहाँ पे आइडेंटिफाई कर देता हूँ। मान लीजिए कि ये कोई फाइनाइट Rod है, ठीक है, और फाइनाइट Rod है, यहाँ से, यहाँ से डी डिस्टेंस पर अपन को Electric field intensity निकालना है इस पॉइंट पे। ठीक है, तो देखो हमने तो Electric field intensity निकालने सीखा है, कोई क्यू चार्ज है और इस पॉइंट पे आर दूरी पर इस पॉइंट पे Electric field क्या होता है, K Q by R square होता है, है ना, K Q by R square होता है। लेकिन ये हमने प्रूफ कहाँ से किया था, कूलम्ब्स लॉ से प्रूफ किया था, है ना। और हमें पता है कि कूलम्ब्स लॉ जो है ना पॉइंट चार्ज के लिए वैलिड है, है ना, ये continuous charge में काम नहीं कर पाता है, ठीक है ना। तो ये Electric field intensity जो होता है ना, ये Electric field intensity जो है ये पॉइंट चार्ज क्यू के लिए आइडेंटिफाइड है, लेकिन यहाँ पे हमारे पास पॉइंट चार्ज क्यू नहीं है, यहाँ पे क्या है जी, लाइन चार्ज है। और ये लाइन चार्ज है, इसका डेंसिटी दिया हुआ लीनियर चार्ज डेंसिटी लैम्डा दिया हुआ, इसके लिए हम लोग को Electric field निकालना है। अब आपको समझ में आ गया होगा कि यहाँ पे तो लाइन चार्ज है, continuous charge है, पॉइंट चार्ज नहीं है। इसका मतलब हमें ये करना पड़ेगा कि हमें क्या करना पड़ेगा, ब्रेक करना पड़ेगा टुकड़ों में, छोटे छोटे टुकड़ों में हमें क्या करना पड़ेगा जी, ब्रेक करना पड़ेगा। तो चलिए आप ले लीजिए एक छोटा सा एलिमेंट यहाँ पे ले लीजिए यहाँ से, ठीक है, ये वाई दूरी पर एलिमेंट, यहाँ से वाई दूरी पर एलिमेंट है, ठीक है। और ये जो है ना इसका, ये जो एलिमेंट लिया हमने, ये इसका लेंथ है कितना, डी वाई, मतलब वाई पे जाके हमने क्या ले लिया जी, डी वाई लेंथ का एलिमेंट लिया। और इस डी वाई तो बहुत ही छोटा होगा ना, तो इस डी वाई पे चार्ज कितना होगा जी, तो डी क्यू होगा। और अपन डी क्यू लिख सकते हैं, है ना। डी क्यू लाइन चार्ज में क्या लिखते हैं, लाइन चार्ज में डी क्यू क्या लिखते हैं, लैम्डा इंटू डी एल लिखते हैं, right, lambda into D L. और इसमें डीएल क्या लिख देंगे हम लोग, तो लैम्डा इंटू क्या लिख देंगे, dy लिख देंगे। डीएल, डीएल को कैसे लिखते हैं जी, dx dy dz लिखते हैं, राइट। तो अगर x में रहता है तो dl की जगह dx लिखते हैं, y में रहता है तो dl की जगह dy लिखते हैं, ऐसे हम लोग लिखते हैं। तो यहाँ पे y में है इसलिए dy लिख दिया, चलो ठीक है। अब हमारे पास क्या हुआ कि छोटा सा क्या हुआ, ये पॉइंट चार्ज मिल गया हमें। अब इस पॉइंट चार्ज के लिए इस पॉइंट पे Electric Field जो होगा ना, यहाँ से इधर की तरफ होगा ऐसे। अब देखो ये dq चार्ज है छोटा सा, तो Electric Field भी तो क्या आएगा, छोटा सा आएगा, Electric Field dE आएगा, ठीक है। अब देखो मान लो आप कि ये वाला है थीटा, ठीक है, और ये लाइन थोड़ा सा एक्सटेंड करता हूँ मैं, तो ये भी क्या होगा, थीटा होगा। तो इसका जो कंपोनेंट होगा ना इधर की तरफ, वो क्या होगा जी, dE cos theta होगा, और इसका कंपोनेंट इधर की तरफ क्या हो जाएगा जी, dE sin theta होगा। बहुत अच्छे, ठीक है, ये वाला एलिमेंट लिया, राइट। अब देखो ऐसे ऐसे एलिमेंट कहाँ से कहाँ तक फैले हुए हैं, तो यहाँ से लेके यहाँ तक फैले हुए हैं ऐसे ऐसे एलिमेंट, ठीक है, यहाँ से लेके यहाँ तक ऐसे ऐसे एलिमेंट फैले हुए हैं। तो हमें क्या करना पड़ेगा, छोटे छोटे एलिमेंट्स को क्या करना पड़ेगा, देखो अगर हम ये वाला एलिमेंट लोगे तो यहाँ पे ये ऐसे देगा, एक कंपोनेंट इधर आएगा, एक कंपोनेंट इधर आएगा। यहाँ पे ये एलिमेंट लोगे तो ये थोड़ा सा ऐसे दे देगा, यहाँ से ऐसे देगा, ऐसे देगा, ये वाला लोगे तो ऐसे देगा। तो हर एलिमेंट के लिए अलग अलग लोगे तो डी भी क्या आएगा, अलग अलग आएगा। तो डी अलग अलग आएगा, इसलिए हमें क्या करना पड़ेगा, कंपोनेंट में डिवाइड करके उसके बाद इंटीग्रेट करना पड़ेगा, है ना, ऐड करना पड़ेगा, क्योंकि हमारा सारे डी एक डायरेक्शन में नहीं है, सारे के सारे डी क्या है एक डायरेक्शन में नहीं है। ये डी क्यू का डी इधर की तरफ जाएगा, ये डी क्यू का डी ऐसे थोड़ा नीचे जाएगा, है ना। तो इसलिए हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, कंपोनेंट में डिवाइड करके ऐड करना पड़ेगा, राइट। तो देखो मैं अगर डी ई कॉस थीटा को इंटीग्रेट करूंगा, अगर यहाँ पे लिख देता हूँ डी ई कॉस थीटा को अगर मैं इंटीग्रेट करता हूँ तो ये कौन सा कंपोनेंट मिलेगा, ई एक्स मिलेगा, है ना, ई एक्स मिलेगा। लेकिन एक बात है यहाँ पे, ई एक्स तभी कह सकते हैं जब Rod ऐसे रहेगा, है ना। लेकिन अगर जनरल मतलब Rod ऐसे है तो ये वाला कंपोनेंट को हम लोग ई एक्स बोल रहे हैं। जनरलाइज करने के लिए हम ये कह सकते हैं कि Rod ऐसे है तो इस कंपोनेंट को मैं ई परपेंडिकुलर बोल दूं क्या, ई परपेंडिकुलर बिल्कुल बोल सकते हैं, है ना, ई परपेंडिकुलर बोल सकते हैं। तो Rod ऐसे है और इस पॉइंट पे ई परपेंडिकुलर, मान लो Rod ऐसे होता है, ठीक है, तो इस पॉइंट पे लेते तो कंपोनेंट ऐसे जाता है ना, तो ये ई वाई हो जाता है ना। लेकिन ई परपेंडिकुलर लिखूंगा तो देखो इस पे ई परपेंडिकुलर है, तो परपेंडिकुलर लिखना ज़्यादा अच्छा होगा, मेरी बात समझ में आई ना, ठीक है। तो ई परपेंडिकुलर लिखना ज़्यादा अच्छा होगा। इसको अगर हम लोग इंटीग्रेट करते हैं तो हमें क्या मिल जाएगा, ई परपेंडिकुलर कंपोनेंट मिल जाएगा। चलो पहले मैं ऐसा करता हूँ डी लिख देता हूँ, तो डी क्या होता है, K Q by R square होता है, तो K into D Q by R square. ऐसा करेगा ये वाला, ये वाला दूरी, ये वाला दूरी कितना होगा, इस ट्रायंगल में, इस ट्रायंगल में आप देखो, आप क्या ले लोगे, कॉस थीटा ले लोगे क्या, B by H, cos theta कॉस थीटा क्या होगा, बेस तो डी है तो डी बाई क्या होगा, आर होगा। दिस इंप्लाइज आर कितना हो जाएगा जी, डी सेक थीटा हो जाएगा। तो मैं लिख सकता हूँ यहाँ पे डी सेक थीटा का square, K Q by R square हो गया भाई साहब, K Q by R square लिख दिया मैंने। अब डी क्यू का वैल्यू मैंने लिखूंगा लेमडा डी वाई। चलो यहाँ पे काम करते हैं हम लोग, तो ई परपेंडिकुलर हम लोग लिख सकते हैं के lambda D Y, D Q का वैल्यू मैंने लिखा lambda D Y by D square sec square theta into cos theta. बहुत अच्छे, तो ई परपेंडिकुलर लिखो अब के लेमडा और डी वाई का वैल्यू अब लिखना है। इसमें ऐसा करता हूँ मैं tan थीटा ले लेता हूँ। tan थीटा को क्या लिखेंगे हम लोग, पी बाई बी लिखेंगे। तो tan theta equals to Y by D, this implies क्या लिख सकते हैं हम लोग बताओ, y equals to D tan theta, y equals to D tan theta. तो डी वाई क्या होगा जी, d into sec square theta हो जाएगा। मैंने क्या किया, दोनों तरफ डिफरेंशिएट कर दिया, दोनों तरफ क्या किया जी, डिफरेंशिएट कर दिया। तो चलो अब dy का भी वैल्यू पुट कर दो, तो ये हो जाएगा d sec square theta into, ये तो कॉस थीटा है ही, यहाँ पे डी थीटा भी होगा, सॉरी यहाँ पे क्या होगा, डी tan थीटा का क्या हो जाएगा, d sec square theta d theta. तो यहाँ पे मैंने डी थीटा भी लिख दिया, राइट। और नीचे में क्या है, d square sec square theta है। अब इसको आप सिंप्लीफाई कर दो, sec square theta sec square theta cancel हो गया, डी भी कैंसिल हो गया, तो ई परपेंडिकुलर कितना आ गया, के lambda by D cos theta d theta. वाह, कॉस थीटा डी थीटा। अब हमें क्या करना होगा, इंटीग्रेट करना होगा, ठीक है ना। यहाँ पे मैंने को इंटीग्रेशन तो करा, करना है हम लोगों को, ठीक है। थीटा का लिमिट हमें रखना पड़ेगा। अब देखो थीटा कहाँ से कहाँ तक वैरी करेगा। जब ये एलिमेंट होगा तो यहाँ से एक लाइन ऐसे बन रहा होगा, और जब ये एलिमेंट होगा तो यहाँ से लाइन ऐसे बन रहा होगा, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि यहाँ से एलिमेंट यहाँ तक है, यहाँ से एलिमेंट यहाँ तक है, तो इसको मैंने लिया थीटा वन और इसको लिया मैंने थीटा टू, ठीक है। तो मैं ऐसा कह सकता हूँ कि थीटा टू से थीटा वन इंटीग्रेट करना है, ठीक है ना, थीटा टू से थीटा वन इंटीग्रेट करना है। लेकिन बात यह है कि ये यहाँ से कैसे है, ये तो एंटी क्लॉकवाइज है और ये वाला क्या है, क्लॉकवाइज है, तो मुझे बोलना पड़ेगा minus theta two plus theta one, ठीक है ना। जब, जब सेंस क्या होता है, अपोजिट होता है तो नेगेटिव टू पॉजिटिव करते हैं, राइट, और दोनों का सेंस एक ही होता है तो पॉजिटिव टू पॉजिटिव कर लेते हैं, राइट। ओके, तो मैं लिख दूंगा minus theta two to theta one. बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसका प्रूफ भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। तो चलो आप इसको इंटीग्रेट कर दो, इसका वैल्यू निकाल लो आप।
तो ई परपेंडिकुलर क्या हो जाएगा, के लेमडा बाई डी, और कॉस थीटा का इंटीग्रेशन साइन थीटा हो जाएगा, minus theta two to theta one. तो मैं लिख सकता हूँ अब यहाँ पे फाइनली के लेमडा बाई डी और साइन थीटा क्या हो जाए, sine theta one minus sine, चलो पुट कर देता हूँ, sine theta one minus sine minus theta two. तो ई परपेंडिकुलर क्या लिख सकते हैं हम लोग, के लेमडा बाई डी, और ये हो जाएगा साइन थीटा वन माइनस तो बाहर आ जाता है इसमें, तो साइन थीटा टू हो गया। So this is the electric field due to uniformly charged finite rod, okay, at d distance from the rod, from the wire, wire भी कह सकते हैं, ठीक है। अच्छा, अब बात है कि हमें निकालना है अगर ई पैरेलल, ई पैरेलल के लिए क्या करना पड़ेगा, डी साइन थीटा करना पड़ेगा, ठीक है। तो इंटीग्रेशन करोगे डी ई साइन थीटा को, तो हम लोग को ई पैरेलल मिल जाएगा। ये क्या होगा जी, ई पैरेलल होगा, ओके। चलो तो ऐसा करते हैं ना हम लोगों को, देखो ये सारी चीज़ें जो थी ना कॉस थीटा को छोड़ दो, इनको हमने जब सिंप्लीफाई करा देख लो तो क्या आया, के लेमडा बाई डी आया इंटू डी थीटा आएगा। तो हम लोग लिख सकते हैं यहाँ पे के लेमडा बाई डी और यहाँ पे sine theta into D theta, okay, sine theta into D theta हो जाएगा। अरे भाई, तो इसमें भी हम लोग क्या रखना पड़ेगा, minus theta two plus theta one, okay. तो ई पैरेलल क्या लिख सकते हैं बताओ, चलो इधर लिख देता हूँ मैं, आप ऐसा करो यहाँ पे चलो लिख लेते हैं, अच्छे से कर लेते हैं, इतना क्या टेंशन लेना है ना। माइनस को कॉमन कर लो, ठीक है ना, कॉस थीटा माइनस को मैंने बाहर कर लिया, कॉमन नहीं, माइनस को हमने क्या कर लिया, बाहर कर लिया, तो minus theta two theta one आया, तो यहाँ पे आ जाएगा के लेमडा बाई डी, और, अ, यहाँ पे क्या लिख सकते हैं हम लोग, cos theta one minus cos theta two लिख सकते हैं, क्योंकि कॉस माइनस थीटा तो प्लस कॉस थीटा हो जाता है, माइनस माइनस हट जाता है। अब यहाँ पे एक माइनस भी है तो माइनस अंदर लेके चले जाओ, तो ई पैरेलल जो कंपोनेंट आएगा अपन लिख सकते हैं के lambda by D cos theta two minus cos theta one, ठीक है। ये क्या हो गया जी, ई पैरेलल कंपोनेंट हो गया। अब हम लोग क्या है, दोनों कंपोनेंट निकाल चुके हैं, मतलब एक फाइनाइट Rod के लिए इस पॉइंट पे जो दो कंपोनेंट होंगे, एक होगा इधर की तरफ और एक होगा इधर की तरफ, ठीक है ना। ये ऐसा नहीं कि नीचे होगा, ऊपर भी हो सकता है, मैं इसको अभी एक्सप्लेन करूंगा, ठीक है। आप इसको अच्छे से समझ समझ के लिख लो, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रूफ है, ठीक है ना।
और स्पेशली बोर्ड के लिए भी और कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में जो क्वेश्चंस लगाएंगे तो हम लोग प्रूफ इसलिए करते हैं कि हम लोग को फील आया आखिर क्या हम लोग कर, किए, छोटे छोटे कंपोनेंट्स में इसको डिवाइड किए फिर इंटीग्रेट किए, क्योंकि क्वेश्चंस जब आते हैं ना, अच्छे लेवल क्वेश्चंस आते हैं तो आपको इंटीग्रेशन तो रिक्वायर्ड है ही, ठीक है। तो इसलिए हम लोग प्रूफ करते हैं कि हमें इससे फील आ जाए, ठीक है ना। ऐसा नहीं कि आपको ये आईआईटी के एग्जाम में चाहे नीट के एग्जाम में प्रूफ आ रहा है, ठीक है ना। तो प्रूफ इसलिए कर रहे हैं ताकि हम लोगों को फील आए अच्छे से कि कैसे आखिर हम लोग कर रहे हैं, प्रोसीड कैसे कर रहे हैं, ठीक है। और प्रूफ पूछता है किसमें, बोर्ड एग्जाम्स में, इसलिए उसके लिए प्रूफ भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आप लिखिए इसको अच्छे से। तो हम लोग इसका भी प्रूफ किए और इसमें ई परपेंडिकुलर कंपोनेंट ये होता है, ई पैरेलल कंपोनेंट ये होता है। देखो ई परपेंडिकुलर के लिए तो हम लोग श्योर हैं कि इधर की तरफ तो होगा ही होगा, लेकिन ई पैरेलल के लिए श्योर नहीं, ऊपर होगा कि नीचे होगा हमें पता नहीं है, ठीक है ना। और देखो मेन बात ये है कि हम लोग प्रूफ किए हैं बस थीटा वन, थीटा टू और डी। अगर ऐसा सिंपल क्वेश्चन रहेगा तो हम लोग डेफिनेटली कर लेंगे, ठीक है। लेकिन असलियत में है क्या कि इसको हम लोग फील करना पड़ेगा कि ये फॉर्मूला में डी क्या है, एग्जाम में जब थोड़ा सा क्वेश्चन को घुमा के देगा, ठीक है ना, तो सारी चीज़ें हम लोग को करना पड़ेगा। सिर्फ फॉर्मूला ही सफिशिएंट नहीं, इस पर बहुत सारे क्वेश्चन हम लोग को लगाने पड़ेंगे, ठीक है। तो चलो ऐसा करते हैं, हम लोग एकदम सिंपल क्वेश्चन लेते हैं सबसे पहले। ठीक ऐसा ही मैं कुछ कुछ न्यूमेरिकल डेटा ले लेता हूँ। जैसे मान लो आप कि एक ये Rod है और ये पॉइंट है, ये इसका लेमडा चार्ज डेंसिटी है, ये डी डिस्टेंस है और ये मान लो 40 डिग्री है और ये वाला 30 डिग्री है, ठीक है। तो इस पॉइंट पे Electric Field हमें निकालना है, ठीक है। तो Electric Field क्या लिख देंगे, ई परपेंडिकुलर लिख देंगे कितना जी, तो के लेमडा बाई डी तो डी ही है, ठीक है। के लेमडा बाई क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। और साइन देखो थीटा वन इसमें क्या होगा, थीटा वन इक्वेशन थीटा वन क्या होगा जी, 40। हमने क्या लिया था ऊपर वाला क्या लिया था, थीटा वन लिया था, ठीक है। और थीटा टू क्या होगा, 30 होगा, और डी तो डी ही है, ठीक है। तो हमने लिख दिया कितना, 40 प्लस साइन 30। 40 से डरो मत, है ना, ऐसा कुछ डेटा दिया रहेगा तो आप 40 का वैल्यू निकाल सकते हो, ठीक है ना। अदरवाइज मैं यहाँ पे 60 भी ले सक-, ले सकता हूँ, तो 60 हम लोग रख देंगे, उसमें कोई दिक्कत नहीं। हम लोग जैसे हम लोग क्या कर रहे हैं, सीख रहे हैं कि क्या होगा यहाँ पे आंसर, ठीक है। अब देखो यहाँ पे ई पैरेलल का बात करना है, ठीक है। अब ई पैरेलल बात करना है हम लोग, तो ई पैरेलल किधर की तरफ होगा, देखो यहाँ पे ये जो एलिमेंट है ना, ये वाला एलिमेंट जो है, ये एलिमेंट का लेंथ ज़्यादा है इस एलिमेंट से, क्योंकि यहाँ पे क्या है जी 30 डिग्री है, यहाँ पे क्या है 40 डिग्री है, ठीक है। तो इस पॉइंट पे ये जो एलिमेंट है ना, इधर देगा और इधर देगा, और ये वाला जो एलिमेंट है इधर देगा और इधर देगा, ठीक है। तो मान लो कि ये वाला फर्स्ट एलिमेंट है और ये वाला सेकंड एलिमेंट है सपोज, ठीक है। तो फर्स्ट एलिमेंट का कंपोनेंट किधर किधर आएगा, इधर आएगा और इधर आएगा, और सेकंड एलिमेंट का कंपोनेंट किधर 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 आएगा, इधर आएगा और इधर आएगा।
ठीक है। तो कौन ज़्यादा दिया, देखो ये तो दोनों ऐड हुआ, इसमें कोई दिक्कत नहीं, टू भी इधर ही है और वन भी इधर ही है, टू भी इधर है और वन भी इधर है, दोनों ऐड होगा। लेकिन जिसका लेंथ ज़्यादा होगा वो ज़्यादा एलिमेंट देगा, ज़्यादा कंपोनेंट देगा Electric Field का। लेंथ ज़्यादा का मतलब क्या होगा, चार्ज ज़्यादा होगा, क्योंकि लेमडा चार्ज डेंसिटी है और चार्ज इक्वल्स टू क्या लिखते हैं हम लोग, लेमडा इंटू एल लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे 40 डिग्री है तो इसका लेंथ ज़्यादा है इसलिए चार्ज ज़्यादा होगा, और चार्ज ज़्यादा होगा तो Electric Field ज़्यादा होगा। तो ये वाला यहाँ पे जो देगा, इधर की तरफ जो Electric Field होगा, इधर की तरफ कंपोनेंट निकालने का और इधर की तरफ कंपोनेंट निकालेंगे, तो ये वाला क्या होगा, इसके कंपेरिजन में ये ज़्यादा होगा, क्योंकि ये क्या है, छोटा है, 30 डिग्री है तो इसका ल-, सामने का लेंथ भी क्या होगा, छोटा होगा, ठीक है। तो ये इस कंपोनेंट के कारण Electric Field इधर की तरफ होगा, इसका इधर आएगा और इधर आएगा, ठीक है। तो ये वाला जो डीई है और ये जो डीई है, तो ये डीई ज़्यादा होगा इसलिए कंपोनेंट ये वाला ज़्यादा होगा, ये कम होगा। तो हम लोगों को क्या सीखने को मिला बताओ, हम लोगों को क्या सीखने को मिला कि ज़्यादा एंगल होगा, जिधर की तरफ बड़ा लेंथ होगा ना उसके अपोजिट में देना, बा-, बड़ा लेंथ ऊपर है तो उसके अपोजिट में पैरेलल होगा, बड़ा लेंथ ऊपर है ना तो नीचे में पैरेलल होगा, ठीक है ना। और भी एक दो, एक दो एग्जांपल करते हैं, आप टेंशन ना लो। तो मैं तो लिखूंगा सिंपल ऐसे, के lambda by D cos theta two, तो कॉस थीटा टू क्या है, थर्टी है ना, थर्टी है, माइनस कॉस फोर्टी। हमने इसको क्या लिखा, हमने इसको लिखा कि ये नीचे की तरफ है, ये नीचे की तरफ है। मान लो इसका वैल्यू जो है ना, मान लो इसका वैल्यू है आपको, चलो ई पर पैरेलल मान ही लिया है, तो Electric Field को अगर हम वेक्टर में लिखना चाहें तो हम ऐसे लिख सकते हैं ना, ई अगर फॉर दिस केस ओनली, इस केस के लिए हम लोग लिख सकते हैं कि E perpendicular I cap plus E parallel J cap लिख सकते हैं, प्लस नहीं लिख पाएंगे है ना, माइनस जे कैप लिखना पड़ेगा, क्योंकि मुझे पता है कि इसका नेट, नेट वैल्यू की किधर की तरफ है, नीचे की तरफ है, तो plus E parallel minus J cap लिखना पड़ेगा। अब ध्यान से देखोगे तो ई पैरेलल क्या आएगा, पॉजिटिव आएगा, तो ई पैरेलल पॉजिटिव तो डेफिनेटली क्या होगा, ये माइनस ही होगा। कैसे पॉजिटिव है, देखो कॉस थर्टी क्या होगा, कॉस फोर्टी से ज़्यादा होगा, छोटे वैल्यू के लिए कॉस क्या होता है, ज़्यादा होता है, एंगल बढ़ने से कॉस का वैल्यू क्या होता है, घटता है, तो थर्टी से फोर्टी हो जाए तो कॉस का वैल्यू क्या हो जाएगा, कम होगा, ठीक है। तो ऐसे हम लोग करेंगे, ठीक है। चलो एक और एग्जाम्पल देखते हैं हम लोग। मान लो कि मैंने Rod को इस बार ऐसे लिया है और इस पॉइंट पे निकालना है, ये डी है और ये आप ले लो ट्वेंटी और ये ले लो थर्टी, ठीक है। तो सबसे पहले आप मुझे ये बताओ, ये तो लेमडा है ही, कोई दिक्कत नहीं है, कि परपेंडिकुलर कंपोनेंट किधर होगा, तो Rod ऐसे है तो परपेंडिकुलर कंपोनेंट इधर की तरफ होगा, ई परपेंडिकुलर अब हम लोग लिख सकते हैं, ठीक है। अच्छा, पैरेलल कंपोनेंट नेट किधर आएगा, इधर आएगा कि इधर आएगा? तो मैंने बोला कि जिधर की तरफ लेंथ ज़्यादा होगा, मतलब एंगल जिधर की तरफ ज़्यादा होगा उसका अपोजिट में जाएगा, ठीक है। तो इधर की तरफ क्या है, लेंथ ज़्यादा है तो इसका अपोजिट इधर होगा, मतलब इस पॉइंट पे किधर जाएगा, राइट की तरफ जाएगा, मतलब लेफ्ट में ज़्यादा है लेंथ तो ये किधर प्रोड्यूस करेगा, राइट में, तो इधर तरफ होगा, ठीक है। अब हमें पता है कि थीटा वन कितना है, थीटा वन कितना है बताओ, हम लोग अगर ऐसे देख रहे हैं तो थीटा वन ये होगा और थीटा टू ट्वेंटी होगा, राइट। तो थीटा वन क्या होगा, थर्टी, और थीटा टू हो जाएगा कितना, ट्वेंटी हो जाएगा। तो ई परपेंडिकुलर कितना लिख सकते हैं जी, तो के lambda by D sine thirty plus sine twenty, ठीक है। और ई पैरेलल कितना लिख देंगे बोलो, के लेमडा बाई डी कितना, कॉस थीटा टू मतलब ट्वेंटी माइनस कॉस थर्टी, ठीक है। अब इसको आपको सजा के लिखना है, अच्छे से लिखना है, तो आप क्या लिख दोगे, ई वेक्टर इक्वल्स टू, अब देखो आई में जे में लिख दूं तो क्या लिखोगे, ये वाला किस में है, आई में है, तो मैं लिखूंगा ई पैरेलल आई कैप, और हमें पता भी है कि इधर ही है, है ना, तो उधर लिख दिया मैंने, इधर तो है तभी तो मैंने ड्रॉ किया है, plus E perpendicular J cap, ये दोनों वैल्यू क्या होगा, देखो ई परपेंडिकुलर ई पैरेलल दोनों वैल्यू क्या होगा, पॉजिटिव होगा। देख लो मेरी बात समझ में आई कि कैसे हम लोग का एंगल लेना है, ठीक है ना, किधर की तरफ कंपोनेंट होगा। अभी हमने जस्ट मैंने आपको बताया कि थीटा वन थीटा टू क्या होगा, ठीक है ना, और क्या बताया कि किधर की तरफ ई पैरेलल होगा। मेरा ये दोनों क्वेश्चन कराने का एम क्या था कि ई पैरेलल किधर की तरफ होगा, क्योंकि परपेंडिकुलर तो आसान है, ई पैरेलल किधर की तरफ होगा ये हमें जानना है, ठीक है। तो ये हमने ब-, मैंने बताया आपको, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, आप इसको अच्छे से लिखो। चलो एक और प्रॉब्लम करते हैं, बढ़िया वाला, मस्त वाला एकदम। देखिए जैसे मान लो कि ये है हमारा लैम्डा चार्ज डेंसिटी का Rod है, ठीक है, लैम्डा चार्ज डेंसिटी का हमारा ये Rod है, और यहाँ से इस पॉइंट पर निकालना है, ये है पॉइंट, रिक्वायर्ड पॉइंट, और ये जो पॉइंट है ना, देखो हम लोग एंगल किससे बन रहा था, एंड से बन रहा था, जैसा कि मैंने ड्रॉ किया था, ये पॉइंट है, ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस है, तो इस पॉइंट से एक इस अपर एंड पे मिलाते थे और इसी पॉइंट से है ना लोअर एंड पे मिलाते थे, उसके बाद परपेंडिकुलर के साथ एंगल लेते थे, ठीक है ना, ये आपको याद रखना है, ठीक है। अब देखो इसमें हमने क्या दिया है कि उसमें क्या था कि एकदम सामने था एंगल, ठीक है, लेकिन Rod ये है और इस एंड से मिलाने पे ये जो एंगल आता है थर्टी आता है, और इसी पॉइंट से हमने लोअर एंड से मिलाया ना, अब इसी पॉइंट से क्या करेंगे हम लोग, अपर एंड को मिला रहे हैं, तो यहाँ से एंगल जो बन रहा है, ये एंगल नहीं ले लो आप, थोड़ा सा इसको ऐसे ले लो, ये, ये है कितना थर्टी, ठीक है ना, ये भी थर्टी है और ये भी थर्टी है। हमें इस पॉइंट पे क्या निकालना है, Electric field intensity के वैल्यू निकालना है, ठीक है ना। तो चलो देखो करते हैं हम लोग। सबसे पहली बात हमें क्या करना है, थोड़ा सा ये लाइन को सीधा कर दूं ऐसे है, ठीक है। तो सबसे पहली बात क्या है, ई पर पैरेलल निकालना है और ई परपेंडिकुलर निकालना है, राइट। तो हम चेक करते हैं, देखो ई परपेंडिकुलर तो मुझे कोई दिक्कत ही नहीं है, Rod ऐसे है, ठीक है, Rod ऐसे है, तो ई परपेंडिकुलर तो ऐसे होगा, this is what E perpendicular, okay. E parallel कैसे होगा जी, तो मैंने बोला कि जिधर की तरफ लेंथ ज़्यादा होगा उसके अपोजिट में। अब लेंथ ज़्यादा क्या है, जितना भी लेंथ ऊपर ही है, ज़्यादा कम का तो बात ही नहीं है ना भाई साहब, ऊपर ही है। तो ई पर, अ, पैरेलल कैसे आएगा, नीचे आएगा। ये क्या होगा, ई पैरेलल होगा। ये तो हमें पता चल गया। अब हमें पता क्या करना है जी, थीटा वन और थीटा टू पता करना है, ठीक है। और देखो इस पॉइंट से जिस पॉइंट पे निकालना है ना, ये दूरी दिया हुआ, मान लो ये दूरी दिया होगा, मतलब यहाँ से लेके यहाँ तक ये दूरी दिया हुआ है, ठीक है ना। तो थीटा वन थीटा टू और क्या निकालना है जी, डी निकालना है। थीटा वन थीटा टू और डी निकालना है, ओके। चलो तो थीटा वन पहले ऐसा करते हैं, थीटा वन लिखते हैं। थीटा वन क्या होगा, तो थीटा वन तो ये होता है, थीटा वन क्या होता है जी, परपेंडिकुलर लाइन है ये, और इस पॉइंट जो अपर एंड पे लाइन मिलता है ना, वो अपर लाइन, अपर एंड का लाइन मिलाने वाला और परपेंडिकुलर के बीच का एंगल जो होता है थीटा वन होता है, ओके। तो इसमें परपेंडिकुलर लाइन कौन होगा, तो आप ऐसा करो, इसको थोड़ा सा आप एक्सटेंड कर लो, एक्सटेंड कर लोगे तो ये क्या होगा, परपेंडिकुलर लाइन होगा। तो परपेंडिकुलर लाइन ये हो गया और यहाँ से अपर एंड पे मिलाने वाला ये वाला लाइन है, ठीक है। तो यहाँ से पूरा एंगल होगा, है कि नहीं, तो यहाँ से पूरा एंगल कितना होगा, थर्टी प्लस थर्टी सिक्सटी होगा। तो हमने क्या लिख दिया, सिक्सटी लिख दिया, ओके। चलो थीटा टू के बारे में बात करते हैं। तो थीटा टू के लिए हम लोग क्या करते हैं, देखो यही थीटा टू, तो थीटा टू के लिए परपेंडिकुलर लाइन से हम लोग नीचे आते हैं, नीचे आते हैं जहाँ पे मिलता है वो क्या होता है, इस लाइन से थीटा टू होता है, ठीक है। तो चलो नीचे आओ आप, अब नीचे आओ आप, ठीक है। तो आप नीचे अगर आते हो, इसी लाइन से नीचे आना है ना, और एंड इस लाइन को मिलना है, ठीक है। तो नीचे आ रहे हैं, मिला नहीं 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 मिला, मिल गया यहाँ पे। यहाँ पे हमें, हम लोग नीचे आके वहाँ पे पहुँच गए। मेरी बात समझ आई क्या, नीचे आके हम लोग वहाँ पे पहुँच गए, ठीक है। तो ये एंगल कितना, कितना हम लोग नीचे से नीचे की तरफ गए और कितना घूमे तो ये लोअर एंड को मिलाने वाला लाइन मिला, तो कितना घूमे जी, 360 माइनस थर्टी, मतलब कितना 330, 360 माइनस कितना घूमे, 30 घूमे, ठीक है। तो 330 आया, ठीक है। तो इसमें हम लोग क्या लिख सकते हैं जी, हम लोग 330 लिख सकते हैं। अच्छा और भी तो लिख सकते हैं, इधर से घूमने पे, ठीक है, 330 आ रहा तो आप 330 लिख सकते हो, या फिर क्या लिख सकते हो, माइनस थर्टी लिख दो, क्लॉकवाइज घूम रहे हो तो, ठीक है ना। अगर आप सेम देखो इसमें क्या था, हम यही चीज़ तो समझना भाई साहब, प्रूफ बड़ी बात नहीं थी, प्रूफ बड़ी बात एकदम नहीं थी, आपको ये सब क्वेश्चंस करने आने चाहिए, ठीक है ना। उसी क्वेश्चन का है, उसी फॉर्मूला का है, उसी फॉर्मूला बनेगा, लेकिन ये तो समझ में आना चाहिए थीटा वन थीटा रियलिटी क्या है। हम लोग प्रूफ करने के बाद ये सब पढ़ने से लगता है कि अरे यार वो तो कुछ था ही नहीं, ठीक है। तो चलो देखो यहाँ पे, यहाँ से हम लोग प्रूफ करते टाइम एक एंगल बन रहा था कैसा, क्लॉकवाइज, और एक एंगल बन रहा था एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है ना। यहाँ पे देखो तो एक एंगल बन रहा है कैसा, क्लॉकवाइज, और दूसरा एंगल बन रहा है कैसे, क्लॉकवाइज, दोनों क्या है, क्लॉकवाइज है, राइट। तो दोनों क्लॉकवाइज है तो थीटा टू को क्या ले लोगे आप, नेगेटिव ले लोगे, ठीक है ना। या फिर अगर 330 रखोगे तो भी आंसर क्या आएगा, सेम ही आएगा, ठीक है ना, लेकिन माइनस थर्टी ज़्यादा अच्छा लगेगा लिखने में, ठीक है। तो ई पैरेलल ई परपेंडिकुलर लिख दो आप, आप ई परपेंडिकुलर लिखोगे तो कितना आएगा जी, तो के लेमडा बाई डी। अब देखो एक और बात है यहाँ पे, डी क्या होता है, तो डी तो क्या होता है, पॉइंट से वायर के बीच का परपेंडिकुलर दूरी। डी क्या होता है, पॉइंट से वायर के बीच का परपेंडिकुलर दूरी। तो ये ए क्या पॉइंट से वायर के बीच का परपेंडिकुलर दूरी है क्या? नहीं। क्या होगा, वायर से पॉइंट से परपेंडिकुलर परपेंडिकुलर दूरी क्या होगा जी? तो जब इस पॉइंट के सामने वायर नहीं रहता तो वायर को एक्सटेंड कर लेंगे, और ये ए है ना, तो ये वाला दूरी क्या होगा, डी होगा। और ये डी कितना होगा जी, A cos thirty, A cos thirty होगा। मेरी बात समझ आई क्या? ए क्या होगा, कॉस थर्टी होगा। यहाँ पे क्या हो जाएगा डी हमारे लिए ए कॉस थर्टी। अब हम लोग सब कुछ लिख दिए, root three by two A हो जाएगा। अब आप फॉर्मूला लिख सकते हो, ठीक है ना। अब डी को मैं क्या लिख दूंगा जी, root three A by two लिख दूंगा। तो क्या हो जाएगा, sine sixty plus sine minus thirty, ठीक है। और ई पैरेलल लिखोगे तो कितना आएगा, two K lambda by root three A cos, cos thirty, theta two होता है ना, तो cos minus thirty plus cos sixty. अब आप वेक्टर में लिख सकते हो ना, वेक्टर में लिखोगे तो कैसे लिखोगे जी आप, तो ई वेक्टर को आप क्या लिख सकते हो, E perpendicular I cap, E perpendicular I cap, और ई पैरेलल नीचे की तरफ है ना, तो आप लिखोगे plus E parallel minus J cap. ये आप ई परपेंडिकुलर और ई पैरेलल के वैल्यू निकाल के आप इसमें रख दोगे, राइट आंसर आएगा। आई बात समझ में ना? आप इस तरह से इसको कर सकते हो। ओके, आपको समझ में आया कि हम लोग कैसे किए, थीटा वन कैसे लिए। तो थीटा वन में कुछ दिमाग नहीं गल-, नहीं लगाना है, परपेंडिकुलर से अपर एंड लाइन के साथ एंगल देख लेंगे, ठीक है। और थीटा टू के लिए आपको नीचे घूमे, घूमे हम लोग और ऊपर जाना पड़ा, नीचे से ऐसे जाना पड़ा, ठीक है। तो उतना नहीं करना आपको, जस्ट मैंने आपको कॉन्सेप्ट समझाने के लिए आपको मैं ऐसे घुमा था, ठीक है ना। आप डायरेक्ट ऐसे ही जा सकते हो, लेकिन ऐसे जाओगे तो क्या लेना पड़ेगा, निगेटिव लेना पड़ेगा। और अभी मैं कॉन्सेप्ट को जनरलाइज कर देता हूँ, टेंशन ना लो, ठीक है ना। देखो कॉन्सेप्ट को जनरलाइज मैं ऐसे करूँगा, अगर, अगर दोनों लाइन, दोनों लाइन अगर अपोजिट सेंस में बन रहा है तो थीटा वन भी पॉजिटिव लिखना है हम लोगों को और थीटा टू भी पॉजिटिव लिखना है फॉर्मूला में, ठीक है ना। और अगर दोनों एंगल सेम सेंस में बन रहा है तो थीटा वन क्या लिखेंगे, वो तो पॉजिटिव लिखेंगे और थीटा टू निगेटिव लिखेंगे। ये हमेशा के लिए सही है, आपको तो बस यही याद रखना है कि अपोजिट सेंस होगा तो दोनों पॉजिटिव और सेम सेंस होगा तो थीटा वन पॉजिटिव और थीटा टू निगेटिव लिखेंगे। बात आई समझ ना। अब देखो इसको हम, मैं अच्छे से इसलिए डील कर रहा हूँ कि सेम टू सेम कहानी, सेम टू सेम कहानी हम लोग को मैग्नेटिज्म में पढ़ने को मिलता है, ठीक है ना। और वहाँ पे उ-, उस, उस चैप्टर से तो इससे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं, बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं, इसलिए अगर हम लोग यहीं पे अगर क्लियर कर लेते हैं तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा आसान होगा, ठीक है ना। तो थीटा वन थीटा टू मतलब सेम टू सेम कहानी होती है, कुछ भी नहीं रहता अलग, रिपीट टेलीकास्ट चलता है, ठीक है ना। आप इसको अच्छे से समझो, ठीक है। चलो एक और एग्जाम्पल लेते हैं हम लोग।
एग्जाम्पल ऐसा करते हैं, ऐसा लेते हैं इस बार वायर, ये वायर लिया और इस पॉइंट पे निकालना अपन को, ठीक है ना। और ये वाला क्या है, ए है, ओके। और परपेंडिकुलर लाइन ऐसे मैं ड्रॉ करता हूँ, और ये वाला आप लिख लो ट्वेंटी, और ये वाला एंड क्या है, यहाँ से ये बना रहा है सिक्सटी, ठीक है। इसको ऐसा करो आप, चलो ठीक है ट्वेंटी ले लो और ये सिक्सटी ले लो, ठीक है। और ये लेमडा है, तो क्या आप थीटा वन थीटा टू लिख सकते हो इसके लिए? चलो आप इसको लिख लो, मिटाऊंगा इसको, इसका सोल्यूशन लिखूंगा वहाँ पे। तो देखो सबसे पहले ऐसा करते हैं हम लोग कि ई पैरेलल और ई परपेंडिकुलर देखते हैं, ठीक है। तो ई परपेंडिकुलर इस पॉइंट पे कैसा होगा, तो वायर तो ऐसे हॉरिजॉन्टल है, तो ई परपेंडिकुलर तो ऐसे होगा, this is what E perpendicular. और ई पैरेलल किधर होगा जी, तो जिधर की तरफ बड़ा लेंथ होता है उसके अपोजिट में, तो लेंथ तो इधर ही ज़्यादा है, इसमें बड़ा छोटा का तो कोई सवाल ही नहीं बनता, लेंथ तो इधर है ना, तो ई पैरेलल इधर की तरफ होगा, ठीक है। अच्छा ये तो हम लोगों ने कर लिया। अब थीटा वन लिखो, थीटा वन कितना होगा जी, तो थीटा वन तो क्या होता है, परपेंडिकुलर लाइन से अपर एंड है ना, परपेंडिकुलर लाइन से अपर एंड, तो इस पॉइंट के लिए अपर एंड तो ये होगा, ठीक है। तो परपेंडिकुलर लाइन से अपर एंड जाओगे तो कितना मिलेगा, सिक्सटी प्लस ट्वेंटी एटी मिलेगा, ठीक है। तो आप क्या लिख दोगे यहाँ पे, एटी लिख दोगे। और थीटा टू क्या होगा, अब देखो यहाँ से हम लोग कैसे गए, क्लॉकवाइज गए, और थीटा टू के लिए भी हम लोग किधर जाना पड़ रहा है, लोअर एंड के लिए भी किधर जाना पड़ेगा, क्लॉकवाइज ही जाना पड़ रहा है। तो इस बार सेंस क्या है, सेम सेंस है ना, तो सेम सेंस होने से दोनों एक पॉजिटिव लिखेंगे और दूसरा क्या लिखेंगे, नेगेटिव लिखेंगे। तो मैं डायरेक्ट क्या लिख दूंगा, थीटा टू क्या लिख दूंगा, माइनस ट्वेंटी लिख दूंगा। मेरी बात समझ में आई क्या, ठीक है। या फिर तुम घूमोगे, अगर यहाँ से अगर आप ऐसे घूमते हो तो क्या आएगा बताओ, three sixty minus twenty, three forty आएगा, ठीक है ना। तो थ्री फोर्टी लिखो या फिर माइनस ट्वेंटी लिखो, बात बराबर है। चलो डी लिख दो अब, उसके बाद हम लोग सारा चीज़ फॉर्मूला में रख देंगे। डी क्या होगा, तो ये तो क्या है, यहाँ से यहाँ तक ए है, मुझे तो वायर को एक्सटेंड करना पड़ेगा, और ये दूरी क्या कहलाएगा, डी कहलाएगा। तो ये दूरी कितना होगा जी, ये ए है, तो ये वाला कितना होगा, ए कॉस ट्वेंटी होगा। कितना होगा जी, ए कॉस ट्वेंटी हो जाएगा। तो क्या लिख दोगे यहाँ पे, यहाँ लिख देता हूँ D equals to A cos twenty. तो लिख दो आप, हो गया अब तो काम अपना। अब आप लिख दो A perpendicular will be, A perpendicular कितना होता है, तो के लेमडा बाई कितना, A cos twenty sine eighty plus sine minus twenty, ठीक है। और ई पैरेलल कितना हो जाएगा, तो के लेमडा बाई A cos twenty, cos theta two होता है तो माइनस ट्वेंटी लिखेंगे, माइनस कॉस थीटा वन होता है तो ये क्या हो जाएगा, एटी हो जाएगा, ठीक है। अब आपका ये क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, ई परपेंडिकुलर हो गया और ये क्या हो गया जी, ई पैरेलल हो गया। अब आपको वेक्टर में लिखना है तो लिख दो, अब तो हो गया काम, ठीक है ना। एक किधर है, पैरेलल है आई की तरफ, तो मैं लिखूंगा ई पैरेलल आई कैप, और वो भी ऊपर ही है तो ई परपेंडिकुलर जे कैप, ठीक है। आप यहाँ से वैल्यू निकाल के इसमें रख सकते हो और आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो आपको समझ में आया थीटा वन थीटा टू, मैंने क्या किया कि वायर में कितने कितने तरह का क्वेश्चन हो सकता है मैंने सारा कर लिया, ठीक है ना, सारा का सारा करा दिया आपको, ठीक है। डी कैसा होगा, थीटा वन कैसा होगा, थीटा टू में कैसा वेरिएशन होगा, मैं हर टाइप का क्वेश्चन आपको करा दिया, ठीक है। तो चलो और हम लोग नेक्स्ट करते हैं, इसको आप लिखो अच्छे से। उसी फॉर्मूला में बेस्ड हमने एक अलग टाइप का क्वेश्चन लिया है। क्वेश्चन है कि find the electric field at a point P on the perpendicular bisector of a uniformly charged rod. The length of the rod is L, the charge on it is Q, and the distance of point P of P from the center of the rod is A. देखो है क्या, Rod है इस तरह का और कहाँ पे निकालना है, तो इसके परपेंडिकुलर बाइसेक्टर इस पॉइंट पे निकालना है, ठीक है ना। अब देखो Rod पे चार्ज कितना है, Rod पे चार्ज कितना दिया हुआ है, Rod पे चार्ज दिया है Q और इसका लेंथ दिया हुआ है कितना, L दिया है, इसका लेंथ है L, okay. अच्छा कितने डिस्टेंस में निकालना है, तो ए डिस्टेंस में निकालना है, परपेंडिकुलर डिस्टेंस इस पॉइंट पे, ठीक है ना। देख लो Electric Field ऑफ, है ना एट पॉइंट, यहाँ पे एट है ना, electric field at point P on the perpendicular bisector of a uniformly charged rod, the length of the rod is L, charge on it is Q and the distance of point P from the center of the rod is A, ठीक है ना। तो हमने सिचुएशन को अच्छे से ड्रॉ कर लिया, ओके। इसमें सिंपल क्या दिया है, एक Rod दिया है, उसके Rod से मिड पॉइंट्स है ना, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर पे ए डिस्टेंस पे हमें क्या निकालना है, Electric Field निकालना है। और Rod का एक और चीज़ क्या दिया, लेंथ दिया है एल और उस पर चार्ज क्या दिया है, क्यू दिया है। हमने, हमने Rod के लिए प्रूफ क्या किया था फॉर्मूला जी, लैम्डा चार्ज डेंसिटी दिया होता, इसमें चार्ज डेंसिटी नहीं देके क्या दिया है, चार्ज दे दिया है। चलो कोई दिक्कत नहीं है, जब चार्ज है लेंथ है तो चार्ज डेंसिटी तो हम लोग लिख ही सकते हैं ना। लैम्डा क्या होता है, क्यू बाई एल होता है, ये तो कोई बड़ा सा डील है ही नहीं, कोई बड़ी सी बात नहीं है, ठीक है ना। अब देखो इस पॉइंट पर अगर निकालना है तो चलो एंड को मिलाते हैं, तो एंड को मिलाएंगे तो ये अगर थीटा है ना तो ये भी क्या होगा, थीटा होगा, क्योंकि दोनों लेंथ क्या है, सेम सेम है, क्योंकि ये परपेंडिकुलर बाइसेक्टर पे अपन निकाल रहे हैं, ये पॉइंट पी है, राइट, ये पॉइंट पी है परपेंडिकुलर। ये तो भाई साहब लल्लू क्वेश्चन है, छोटा सा क्वेश्चन है तो, ठीक है ना। अब देखो इस पॉइंट पे पहले आप ड्रॉ करो परपेंडिकुलर, तो परपेंडिकुलर कंपोनेंट तो इधर की तरफ आएगा, ठीक है, और पैरेलल किधर आएगा, पैरेलल तो आएगा ही नहीं, क्योंकि ये जितना है उतना ही ये भी है, दोनों थीटा थीटा है, तो जितना ऊपर जाएगा उतना ही नीचे जाएगा, तो क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन में सिंपली क्या होगा, electric field electric field क्या होगा, सिर्फ और सिर्फ परपेंडिकुलर कंपोनेंट होगा। चलो थीटा वन तो क्या है, थीटा है, ठीक है, और थीटा टू भी क्या है, थीटा है, ठीक है, वो कोई बड़ी बात नहीं है। चलो अब लिख दो, E perpendicular will be E perpendicular will be K lambda, K lambda, lambda is what, Q by L, K lambda by क्या, डी ना, तो डी क्या है, ए है, ठीक है, डी तो क्या है इसमें, ए ही है ना, परपेंडिकुलर दूरी। Okay, sine theta plus sine theta लिखना पड़ेगा, sine theta one plus sine theta two, ठीक है, तो क्या लिखना पड़ेगा, sine theta plus sine theta क्या हो जाएगा जी, टू साइन थीटा हो जाएगा, ठीक है। ऐसा करो, अब थीटा तो क्वेश्चन में दिया ना, क्वेश्चन में क्या दिया है, लेंथ दिया है। और एक बात हमेशा ध्यान रखना, फिजिक्स के क्वेश्चन में जब भी कुछ लेंथ दिया रहे ना, आप समझ जाना कि एंगल निकालने का काम ये आएगा। जब भी कुछ लेंथ दिया रहेगा तो हम सोचेंगे कि एंगल निकालने का काम आएगा, एंगल निकालने में इसका यूज़ होगा, ठीक है ना, या फिर हम लोग कह सकते हैं कहीं ना कहीं हमें एंगल निकालना पड़ेगा, राइट। ओके, तो हम साइन थीटा लिख सकते हैं हम लोग, ठीक है। तो साइन थीटा आप क्या लिख दोगे, पी बाई एच, ये क्या होगा, एल बाई टू होगा, और ये, ये कितना होगा जी, ये एच कितना होगा, ये तो हाइपोटेनस है ना, इस ट्रायंगल में देखोगे तो, तो ये होगा A square plus L by two का स्क्वायर का रूट हो जाएगा, ठीक है। तो साइन थीटा हो जाएगा कितना, L by two divided by root A square plus L square by four, ठीक है। अब आप यहाँ पे रख दो K Q by L into A two into sine theta is what, L by two root A square plus L square by four, ठीक है। तो टू टू कैंसिल हो गया, तो ई जो आएगा ना यही ई नेट होगा, ठीक है ना। के क्यू देखो एल एल भी कैंसिल हो जाएगा, तो K Q by A one by root क्या कर दो इसको, A square plus L square by four हो जाएगा। अब जैसा आंसर मांगेगा ऑप्शन वैसा हम लोग कर सकते हैं, ठीक है ना। इसका एलसीएम भी आप ले सकते हो फोर और का, ठीक है ना। चलो ठीक है, तो ऐसा हम लोग इसमें मतलब वो हमने थीटा में प्रूव किया, लेकिन थीटा नहीं दे के आपको क्या दे सकता है, लेंथ भी दे सकता है, और उस लेंथ को यूज करके आप एंगल निकाल सकते हो, ठीक है ना। चलो एक, एक और स्टैंडर्ड करते हैं हम लोग। स्टैंडर्ड क्या है, हम लोग को Electric Field निकालना है, Electric field due to infinite wire, infinite charge wire, मतलब कैसा है जी, इधर की तरफ भी इन्फिनिटी है, इधर की तरफ भी इन्फिनिटी है, मतलब minus infinity to plus infinity तक ये फैला हुआ है, ठीक है ना। और यहाँ पे इस पॉइंट पे मिड पॉइंट से निकालना है, मतलब किसी पॉइंट से बीच में से निकालना है, ठीक है ना। और ये डी डिस्टेंस है, तो इस पॉइंट पर अगर हमें Electric Field निकालना है, हम लोग Electric Field किसके लिए निकालने जा रहे हैं जी, इन्फिनाइट वायर के लिए, ठीक है। तो अब देखो आप यहाँ से इस एंड को जब ज्वाइन करोगे ना, तो भाई साहब ये तो एंड है ही नहीं, ये तो बहुत दूर है ना, ये तो क्या है, बहुत दूर है, ठीक है। तो ये ऐसे कैसे हुआ, आप ऐसे ज्वाइन करो तो ऐसे एंगल घूमेगा, तो ये जो पॉइंट है ना, ये जो पॉइंट है इन्फिनिटी पे है, तो ये उसको कहाँ पे कट करेगा, जब ये क्या हो जाएगा, पैरेलल हो जाएगा उसका। दो पैरेलल लाइन तो इन्फिनिटी पे कट करते हैं ना, तो ये लाइन पैरेलल, ये लाइन दोनों क्या आपस में पैरेलल है, तो दोनों कहाँ पे कट करेंगे, इन्फिनिटी पे कट करेंगे, ठीक है ना। तो ये जो लाइन होगा ना, जो एंड को मिलाने वाला लाइन होगा, ऐसा होगा, तो यहाँ पे कैसा एंगल बनेगा, 90 बनेगा। सिमिलरली इध-, इधर भी ज्वाइन करो तो कैसा बनेगा, यहाँ पे 90 बनेगा। तो मैं कह सकता हूँ थीटा वन भी 90 होगा और थीटा टू भी 90 होगा, ठीक है। और डी तो डी ही है। अच्छा, तो अब देखो पैरेलल कंपोनेंट और परपेंडिकुलर कैसे है, तो परपेंडिकुलर कंपोनेंट तो ऐसे आ गया, ठीक है, और पैरेलल तो होगा ही नहीं क्योंकि इधर भी इन्फिनिटी तक, इधर भी इन्फिनिटी तक, मतलब दोनों तरफ क्या है, सेम लेंथ है, राइट। तो सेम लेंथ है तो क्या होगा जी बताओ, ये पैरेलल कंपोनेंट क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। तो आप लिख दो आप ई परपेंडिकुलर, यही क्या कहलाएगा, ई नेट कहलाएगा, है ना। तो लिख सकते हैं, इसमें डेंसिटी ले लो लेमडा, लेमडा दिया हुआ है, ठीक है ना। तो के लेमडा बाई डी कितना कितना, साइन 90 प्लस साइन 90, है ना। तो साइन 90 प्लस साइन 90 क्या होगा जी, 1 प्लस 1 होगा। तो मैं लिख सकता हूँ electric field due to infinite charge wire will be two K lambda by D, ठीक है ना। और तुम्हें याद रखना होगा के क्या लिखते हैं जी हम लोग, one by four pi epsilon naught लिखते हैं, ठीक है ना। तो अगर आप इसमें अगर के का वैल्यू इसमें रख देते हो one by four pi epsilon naught, तो कुछ लोग ऐसा भी बोलते हैं कि Electric Field जो इसका होता है two into one by four pi epsilon naught lambda by D, तो कितना हो जाएगा जी, टू टू कैंसिल हो जाएगा, तो सॉरी यहाँ पे क्या होगा, लेमडा होगा। तो क्या लिख सकते हैं, lambda by two pi epsilon naught D. हम लोग कहते हैं कि electric field, electric field due to infinite wire, ठीक है ना, यहाँ पे लिख दूं electric field due to infinite wire जो होता है lambda by two pi epsilon naught into D होता है, where lambda is linear charge density of that wire, ठीक है ना। तो इस तरह से हम लोग क्या करते हैं जी, इन्फिनाइट वायर का निकालते हैं। हमने सीखा कहाँ से, फाइनाइट से सीखा, और फाइनाइट का फॉर्मूला यूज करके हम लोग किसका निकाल लिए, इन्फिनाइट का निकाल लिए, ठीक है ना। चलो हम लोग नेक्स्ट करेंगे किसका, सेमी इन्फिनाइट का। चलो आप इसका सोल्यूशन लिख लो अच्छे से, ठीक है। सेमी इन्फिनाइट का करो, सेमी इन्फिनाइट चार्ज्ड वायर, ठीक है ना, वही लेमडा दिया हुआ है, इसका चार्ज डेंसिटी, चार्ज डेंसिटी कैसा है, लेमडा है, ठीक है। और सेमी इन्फिनाइट का मतलब ये हुआ कि इधर की तरफ इन्फिनिटी तक गया है और इसके एंड पे निकाल रहे हैं। सेमी इन्फिनाइट का मतलब हम लोग यही समझेंगे कि इन्फिनाइट वायर है, है ना, और कहाँ पे निकालना होता है हम लोग को, एंड पे निकालना रहता है, मतलब इस पॉइंट पे निकालना, और ये क्या है, डी डिस्टेंस है। चलो ठीक है, फिर निकालो। और क्या, हमें तो क्या लिखना है, बस थीटा वन लिखना है और थीटा टू लिखना है और डी लिखना है, ठीक है। तो थीटा वन मतलब अपर एंड को मिलाना है, तो सिमिलरली इसको तो इन्फिनाइट पे जाना है, तो इन्फिनाइट पे जाएगा तो थीटा वन कितना होगा जी बताओ, इन्फिनाइट पे जाएगा तो थीटा वन कितना होगा, 90 होगा, ओके। और थीटा टू कितना होगा, यही लाइन है और एंड पे मिलाओगे तो यही लाइन मिलेगा। हम लोग क्या करते हैं, उस पॉइंट से लोअर एंड को मिलाएँगे, तो उस पॉइंट से लोअर एंड को मिलाएँगे और वो जो लाइन बनेगा, और दूसरा लाइन कौन जी, परपेंडिकुलर लाइन, तो परपेंडिकुलर लाइन और वो लाइन जो लोअर एंड को मिला रहा है उसके बीच का एंगल क्या होता है, थीटा टू होता है। तो संजोग यहाँ पे ये है कि डॉटेड लाइन क्या था, परपेंडिकुलर लाइन था, और ये जो क्या है, डार्क लाइन क्या है जी, ये तो क्या है, ये तो एंड को मिलाने वाला है, ठीक है। तो दोनों के बीच का एंगल कितना होगा, जीरो होगा। तो थीटा टू क्या लिख देंगे, जीरो लिख देंगे, और डी तो डी ही है।
तो भाई साहब ये तो हो गया। अब देखो इस पे परपेंडिकुलर कंपोनेंट और पैरेलल कंपोनेंट निकालो तो परपेंडिकुलर कंपोनेंट तो क्या होगा, ऐसे वायर है तो परपेंडिकुलर कंपोनेंट ऐसे होगा, ई परपेंडिकुलर। और ई पैरेलल किधर होगा जी, ई पैरेलल किधर होगा बताओ? ई पैरेलल तो इसमें होगा ना, इसमें कैंसिल हो गया था क्योंकि जितना लेंथ ऊपर था उतना लेंथ नीचे था, ठीक है। इसमें वायर है ज़्यादा ऊपर की तरफ, इसमें भी ज़्यादा कम का केस नहीं, जो भी वायर है ऊपर ही है, ठीक है। तो ई पैरेलल किधर आएगा, नीचे आएगा, ठीक है। ई पैरेलल किधर आएगा, नीचे आएगा। तो चलो आप निकाल लो इसका वैल्यू। ई परपेंडिकुलर जो होगा के लैम्डा बाई डी साइन 90 है ना, साइन 90 प्लस साइन 0, तो क्या हो जाएगा, 1 हो जाएगा ये तो, ठीक है ना। मतलब ये कितना हो गया जी, के लैम्डा बाई डी हो गया। और ई पैरेलल करोगे तो के lambda by D cos theta two, cos theta two minus cos theta one लिखते हैं। तो कॉस थीटा टू क्या होगा, जीरो होगा, और कॉस 90 क्या हो जाएगा, कॉस थीटा टू क्या होगा, थीटा टू तो जीरो है ना, तो कॉस जीरो क्या होगा, वन होगा और माइनस जीरो हो जाएगा क्योंकि कॉस 90 लिखना है। तो ये भी क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, तो ये भी क्या हो जाएगा, के लैम्डा बाई डी होगा। और इसमें के का वैल्यू पुट करो तो क्या कितना आएगा जी, lambda by four pi epsilon naught D, और ये भी कितना आएगा, lambda by four pi epsilon naught D आएगा, ठीक है ना। हालांकि आप इसको याद रखोगे ना तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, के लैम्डा बाई डी, के लैम्डा बाई डी, ठीक है। तो हमें याद क्या रखना है कि अगर हमारे पास सेमी इन्फिनाइट वायर है, अगर हमारे पास सेमी इन्फिनाइट वायर है तो उसके कारण जो Electric Field होता है डी डिस्टेंस पर, ठीक है, दो कंपोनेंट होगा, एक पैरेलल कंपोनेंट होगा और एक परपेंडिकुलर कंपोनेंट होगा, और दोनों का मैग्नीट्यूड क्या होगा, सेम होगा, ठीक है। तो इसका नेट किधर होगा जी, इधर की तरफ होगा नेट, नेट तो इधर की तरफ होगा ना, ठीक है। तो नेट निकालोगे तो कितना आएगा, देखो तो दोनों परपेंडिकुलर है, तो ई नेट निकालोगे अगर तो क्या लिखना पड़ेगा, के लैम्डा बाई डी का square plus के लैम्डा बाई डी का स्क्वायर का रूट करना पड़ेगा कि दोनों कितने पे है जी, 90 डिग्री पे है, ठीक है ना। तो आप इसका आप नेट निकाल दो, तो नेट लिखोगे तो क्या आ जाएगा, कैलकुलेट करके root two के lambda by D, this is the net electric field due to semi infinite wire, ठीक है ना। और ये एंगल कितना होगा, 45 होगा। ये एंगल कितना होगा जी, 45 होगा, चाहे ये भी क्या होगा, 45 होगा, क्योंकि दोनों कंपोनेंट क्या है, इक्वल है। तो हमने स्टैंडर्ड स्टैंडर्ड क्या क्या करा जी, तो स्टैंडर्ड स्टैंडर्ड क्या था जी, एक इन्फिनाइट वायर का था, इन्फिनाइट वायर का कितना होता है net electric field, two के लैम्डा बाई डी होता है और वायर से दूर होता है। मैंने यहीं पे निकाला था, यही है वैल्यू इन्फिनाइट के लिए। चलो मैं आपको एक बार दिखा दूं, पैरेलल, अ, मतलब साइमल्टेनियसली आप लिखते चलो कभी कभी, ठीक है ना। देखो मैंने क्या लिखा था, इन्फिनाइट लिखा था और इस पॉइंट पे लिखा था, तो क्या आया था नेट, इधर आया था टू के लेमडा बाई डी आया था, ठीक है, लेमडा चार्ज डेंसिटी था। यहाँ पे क्या है, इधर भी है और इधर भी है, ठीक है ना, तो ये टू के लेमडा बाई डी है और ये क्या है, रूट टू के लेमडा बाई डी है, ओके। अच्छा एक चीज और बात समझने वाली बात है कि यहाँ पे जो लेमडा लिया था ना हमने, देखो ये तो इन्फिनिटी तक है, तो पॉजिटिव चार्ज लिया था, ठीक है ना। अगर ये नेगेटिव चार्ज होता, चाहे ये भी नेगेटिव चार्ज होता, तो क्या डायरेक्शन अपोजिट हो जाता? बिल्कुल हो जाता, ठीक है ना। जैसे हमने जब प्रूफ किया था तो ये Rod लिया था ना, इस पॉइंट पे निकाला था ना, ठीक है, तो हमने ये एलिमेंट लिया था, याद करो जब हमने प्रूफ किया था तो, तो एलिमेंट लिया था, ये डी क्यू एलिमेंट था, यहाँ से वाई पे जाके डी वाई लिए थे, तो ये प्रोड्यूस इधर किया था, क्यों? क्योंकि हमने इसको क्या लिया था, पॉजिटिव चार्ज लिया था। अगर नेगेटिव लिया रहा था तो नेगेटिव लिया रहता तो डी किधर आता, इधर आता, और एलिमेंट ऐसे ऐसे आते, तो एक पैरेलल आता और एक परपेंडिकुलर आता, लेकिन टुवर्ड्स द वायर हो जाता परपेंडिकुलर। पैरेलल तो पैरेलल होगा भाई साहब, मतलब जो भी हमने पढ़ा ना, जितने भी कॉन्सेप्ट हम लोग पढ़े, अगर चार्ज नेगेटिव होता, लेमडा क्या होता, नेगेटिव होता, तो जो भी हम लोग डायरेक्शन निकाल रहे हैं, पैरेलल का जो कॉन्सेप्ट लगा रहे हैं, परपेंडिकुलर का जो कॉन्सेप्ट लगा रहे हैं, वो क्या हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा। जैसे हमने पढ़ा ना अभी कि पॉजिटिव चार्ज रहेगा तो जिधर बड़ा लेंथ होता है उसके अपोजिट में पैरेलल कंपोनेंट जाता है, है कि नहीं। तो अगर हम लोग को नेगेटिव के लिए करना है तो नेगेटिव वायर रहेगा, अगर नेगेटिव चार्ज वायर रहेगा तो जिधर बड़ा लेंथ होता है उसके तरफ हो जाएगा, ठीक है ना। पॉजिटिव के लिए उसके अपोजिट में और नेगेटिव के लिए उसके तरफ, और बाकी परपेंडिकुलर में क्या होगा, टूवर्ड्स द वायर हो जाएगा। और हम लोग पहले से भी पढ़े हैं, पहले से क्या पढ़े हैं जी हम लोग, कि अगर पॉजिटिव चार्ज होता है तो Electric Field जो होता है चार्ज से अवे होता है, और नेगेटिव चार्ज होता है तो Electric Field क्या होता है, टुवर्ड्स द चार्ज होता है। तो यहाँ भी अप्लाई होगा, अगर ये नेगेटिव चार्ज होता है तो Electric Field किधर होता है, इधर की तरफ होता है, और पॉजिटिव चार्ज है तो दूर है। वैसे ही अगर ये, अगर ये नेगेटिव लेमडा होता है तो ई परपेंडिकुलर किधर होता है, इधर होता है, और ई पैरेलल किधर हो जाता है, इधर हो जाता है। देखो तो बड़ा लेंथ है ना, उसके तरफ ही हो गया। मेरी बात क्लियर हुई क्या? मतलब जो भी आपने पढ़ा अभी तक नेगेटिव के लिए डायरेक्शन क्या कर देना, आपको उलट देना है, ठीक है। तो इसमें हम लोग हर टाइप का क्वेश्चंस लगा लिए, ठीक है ना। पैरेलल और परपेंडिकुलर आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और इसका प्रूफ आपको बोर्ड में आता है, ठीक है ना। अब प्रूफ बोर्ड में देखो, ऐसा नहीं कि फटाक से आप थीटा वन थीटा टू लिखते ये लिख देना। इसका प्रूफ करने के लिए आपको सबसे पहले क्या लेना पड़ेगा, जो हमने एलिमेंट लिया था ना, जो हमने क्या लिया था, एलिमेंट लिया था, थीटा पे जाके डी थीटा वाला लिया था, यहाँ पे डी वाई था, यहाँ पे वाई था, ठीक है ना। तो हमने y पे जाके dy लिया ना, तो हमने प्रूफ किया और लिमिट क्या रखा था जी, ये था ना, ये थीटा वन था और ये क्या था, थीटा टू था। तो हम लोग लिमिट क्या रखे थे, minus theta two to theta one रखे थे। अगर ये इन्फिनाइट वायर होगा तो होता तो थीटा टू क्या होता, नाइन्टी होता, और थीटा वन भी नाइन्टी होता। तो जब इन्फिनाइट वायर होता तो प्रूफ में आप क्या लिखते हैं जी, minus pi by two to plus pi by two. आई बात समझ ना, सब कुछ सारा कुछ मैकेनिज्म वही होता है, बस इन्फिनाइट वायर के लिए प्रूफ करना है तो minus theta two to theta one के बजाय क्या लिखना चाहिए हम लोगों को, minus pi by two to plus pi by two. आई बात समझ में? ओके, तो आप इसको लिखिए अच्छे से, फिर नेक्स्ट करते हैं हम लोग।
चलो एक और क्वेश्चन करते हैं हम लोग, बढ़िया सा स्टैंडर्ड। यहाँ पे स्क्वायर है, स्क्वायर है और इसका चार्ज डेंसिटी लेमडा है, ये भी लेमडा है, ओके, ये वाला माइनस लेमडा है और ये माइनस लेमडा है, ठीक है। लेमडा की यूनिट क्या होता है जी, कूलम पर मीटर, ठीक है ना। लेमडा की यूनिट क्या होता है, कूलम पर मीटर होता है, राइट। चलो तो हमें क्या करना है कि सेंटर पे Electric Field लिखना है, ठीक है ना। सेंटर पे Electric Field intensity निकालना है, नेट Electric Field intensity, ठीक है ना। तो ऐसा करते हैं हम लोग टुकड़े में कर लेते हैं, इसका करेंगे एक बार निकालेंगे, ये फाइनाइट वायर है, फिर एक बार इसका निकालेंगे, फिर बार एक इसका निकालेंगे, फिर एक बार इसका निकालेंगे, ठीक है ना। तो ऐसा करते हैं ना, इसका पहले निकाल लेते हैं। तो इसका निकालोगे आप तो यहाँ ज्वाइन करो तो ये तो पॉइंट क्या है, सेंटर पे ही होगा, और यहाँ से क्या होगा, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, ठीक है। तो यहाँ से अगर आप ज्वाइन करते हो ऐसे, ठीक है, तो ये एंगल कितना कितना आएगा जी, 45 45, मतलब हमारे लिए थीटा वन और थीटा टू कितना हो गया, 45 45 हो गया, ठीक है। थीटा वन भी 45 हो गया और थीटा टू भी 45 हो गया, और डी तो क्या हो गया, डी क्या लिख, देखो इसका साइड लेंथ दिया हुआ है, इसका साइड लेंथ क्या है, टू ए है, तो डी को क्या लिख दूं मैं, ए लिख दूं, ठीक है। डी को क्या लिख दूंगा, ए लिख दूंगा। चलो आप करो, आप, आप खुद से, खुद से लगाओ इसको कि स्क्वायर का साइड लेंथ क्या है, टू ए है, और ये लेमडा है, ये लेमडा है, ये माइनस लेमडा है, ये लेमडा है, माइनस लेमडा। तो इस पॉइंट पे सेंटर पे Electric Field निकालो तो एक बार पॉज करके निकालो, फिर मेरा सोल्यूशन देखना आप। चलो देखो मैं करता हूँ, आप मैच करा लो आंसर। तो डी आ गया। अब देखो Electric Field अगर आप लिखोगे तो मुझे पता है कि इस पॉइंट पे जो पर, परपेंडिकुलर कंपोनेंट होगा इधर की तरफ आएगा, ई परपेंडिकुलर, ठीक है। और इसके कारण कोई भी पैरेलल कंपोनेंट नहीं हुआ, क्योंकि ये जितना लेंथ है उतना ही ये भी लेंथ है, तो पैरेलल कंपोनेंट तो कुछ भी आएगा ही नहीं, सिर्फ और सिर्फ क्या आएगा, परपेंडिकुलर कंपोनेंट आएगा। ओके, तो क्या लिखते हैं हम लोग जी, के lambda by D. What is D, तो डी को क्या है, ए है। साइन 45 प्लस साइन 45 कितना, one by root two plus one by root two कितना आएगा, टू बाई रूट टू, ठीक है। मैं इसको लिख सकता हूँ रूट टू के लेमडा बाई ए, ठीक है। कितना आएगा जी, रूट टू के लेमडा बाई ए आ गया। ओके, तो ये Electric Field आया किसके कारण, इसके कारण आया। चलो इसके कारण निकालोगे तो सिमिलरली इसके लिए भी क्या होगा, ऐसे लाइन ड्रॉ करोगे और ये 45 ये 45, तो इसके लिए परपेंडिकुलर कंपोनेंट इधर की तरफ जाएगा, ठीक है। इसको ऐसा करते हैं, इसको मान लेते हैं हम ई, ठीक है। तो ये आया है ई, तो क्या इसके लिए भी ई ही आता, क्योंकि दोनों क्या है, Rod वही है, ये भी पॉजिटिव है इधर दिया, ये भी पॉजिटिव है, अवे फ्रॉम Rod देगा, और 45 45 ये लेंथ, ये डी कितना होगा, ए होगा, तो सारा कहानी क्या है, सेम ही है। तो यहाँ भी क्या प्रोड्यूस किया, ई प्रोड्यूस किया। चलो अब देखो अगर आप इसका बात करते हो, ये क्या है, नेगेटिव है, तो ये नेगेटिव वाला परपेंडिकुलर किधर देगा, अपनी ही तरफ देगा ये तो, है ना, निगेटिव वाला इधर ही देगा ना जी, और ई देगा ये तो, ई परपेंडिकुलर, ठीक है। और इसके लिए भी क्या होगा, पैरेलल कंपोनेंट कुछ भी नहीं होगा, क्योंकि निगेटिव होता है तो Rod के तरफ, है ना, Rod के टुवर्ड्स, ठीक है। और ये निगेटिव है तो ये भी अपनी तरफ प्रोड्यूस करेगा ऐसे, ठीक है। तो हमें कैसे कैसे सिचुएशन मिला जी हम लोगों को, हम लोग को सिचुएशन कैसा कैसे मिला, देखो इधर पे एक ई है और ई भी है, ठीक है ना, और इधर ई है, ई है, मतलब इधर मिला हमें क्या, टू ई मिला, और इधर भी क्या मिला, टू ई मिला, ठीक है, टू ई टू ई मिला। तो इधर की तरफ क्या हो जाएगा, net root two into two E होगा, ठीक है। अब मैं लिख सकता हूं कि E net will be two root two and V will be हम how much, ई कितना होगा जी, रूट टू के लेमडा बाई कितना, ए। तो मैं लिख सकता हूं कि E net at the centre of square, है ना, कितना हो जाएगा जी, root two into root two, two हो गया, टू इंटू टू फोर हो गया, तो फोर के लेमडा बाई ए हो गया। This is the net electric field at centre, ठीक है ना। और सेम टू सेम क्वेश्चन हम लोग मैग्नेटिज्म में भी करते हैं। अगर आपको मैग्नेटिज्म आता है, आप ट्वेल्थ पास हो, तो आप यहाँ पे क्वेश्चन लगा सकते हो कि यहाँ पे क्या है, I current flow कर रहा है, तो इस पॉइंट पे क्या निकालते हैं हम लोग, मैग्नेटिक फील्ड निकालते हैं। और फॉर्मूला तो वैसा ही होता है, वायर के कारण मैग्नेटिक फील्ड कितना होगा, ठीक है, तो आप लगा सकते हो आप, ठीक है। चलो एक और प्रॉब्लम हम लोग करते हैं। मान लो कि लेमडा चार्ज डेंसिटी का वायर है, लेमडा चार्ज डेंसिटी का वायर है, और ऐसे इधर की तरफ इन्फिनिटी तक गया हुआ है, और यहाँ से मैंने क्या किया, बेंड कर दिया, इधर की तरफ लेके चला गया इन्फिनिटी तक, मतलब लेमडा और लेमडा, ठीक है। और निकालना कहाँ पे Electric Field, तो इस पॉइंट पे Electric Field निकालना है, मतलब यहाँ से भी ए दूरी पर, यहाँ से भी ए दूरी पर, इस पॉइंट पे हम लोग क्या निकालना है, Electric Field निकालना है। निकालोगे? चलो ट्राई करो आप। ऐसा करना कि इसके कारण एक बार Electric Field इस पॉइंट पे निकालना, और फिर इसके कारण निकालना है Electric Field इस पॉइंट पे, फिर दोनों क्या करोगे, ऐड करोगे। पॉज करके निकालो, फिर मैं करता हूँ आपको, ये भी लिख लो। तो चलो इसको करते हैं हम लोग, खूब अच्छे से देखना। देखो अगर हम लोग इस एलिमेंट की बात करें तो इस एलिमेंट के लिए परपेंडिकुलर कंपोनेंट किधर जाएगा, तो इस एलिमेंट के लिए परपेंडिकुलर कंपोनेंट जो जाएगा, एक तो जाएगा इधर की तरफ, ये तो ये परपेंडिकुलर हो गया, और ई पैरेलल किधर जाएगा जी, तो लेंथ बड़ा किधर की तरफ है, इसके लिए बात कर रहे हो, तो ये क्या होगा, ये तो डी डिस्टेंस कहलाएगा। डी डिस्टेंस क्या है, ए दिया हुआ है। अब यहाँ से ऊपर में क्या है, ज़्यादा लेंथ है, तो मैंने बोला पॉजिटिव वायर के लिए जिधर ज़्यादा लेंथ होगा उसके अपोजिट में ई पैरेलल जाएगा, तो ऊपर की तरफ ज़्यादा लेंथ है तो नीचे की तरफ क्या होगा, ई पैरेलल होगा इसके लिए। चलो ठीक है, तो सिमिलर तो वायर वो भी है, वो भी वैसा ही वायर है। चलो इसका परपेंडिकुलर निकालो, तो इसका जब परपेंडिकुलर वायर निकालोगे, परपेंडिकुलर कंपोनेंट निकालोगे, तो परपेंडिकुलर किधर आएगा, इधर की तरफ आएगा, ठीक है। और पैरेलल किधर आएगा जी, पैरेलल तो इसमें इधर की तरफ ज़्यादा लेंथ है, तो इसके अपोजिट में इधर जाएगा पैरेलल, ठीक है। तो ऐसा करते हैं ना, ई परपेंडिकुलर ई पैरेलल दोनों का निकाल के फिर रख के फिर हम लोग नेट निकाल लेंगे, ठीक है। तो चलो ऐसा करते हैं, हम लोग इसके लिए पहले निकाल लेते हैं, इसके लिए, ठीक है। तो इसके लिए आप निकालोगे अगर, तो ऐसे ही तो है वायर, इन्फिनिटी, ये है ए डिस्टेंस, ठीक है। तो यहाँ से एक लोअर एंड को मिलाया और यहाँ से इधर की तरफ अपर एंड को मैं मिलाऊंगा, ठीक है। तो ये क्या कहलाएगा, थीटा वन कहलाएगा, और ये क्या कहलाएगा, थीटा टू कहलाएगा। तो थीटा वन कितना लिखोगे जी बताओ, थीटा वन कितना लिखोगे, चलो यहाँ लिख दो, theta one will be how much, 90, और थीटा टू कितना होगा बताओ, ये, ये वाला एंगल ना, देखो तो ये वाला एंगल कितना होगा, ये ए है और ये भी ए है, तो ये कितना होगा, 45 45 होगा, है ना। तो ये क्या हो जाएगा, 45 45। तो मैं लिख सकता हूँ this will be 45 and how much D, D is what, A, ठीक है। तो ई परपेंडिकुलर कितना लिख सकते हो, ई परपेंडिकुलर क्या होता है, K lambda by D, D is A, sine theta one plus sine theta two, so sine 90 plus sine 45, sine 90 plus sine 45, तो हम लोग क्या लिख सकते हैं जी, साइन 90 कितना 1 और 45 कितना, साइन 45 कितना होता है वन बाई रूट टू, तो मैं लिख सकता हूँ कितना 1 प्लस वन बाई रूट टू, ठीक है। अब ई पैरेलल लिख दो, तो ई पैरेलल लिखोगे तो कितना आएगा, K lambda by A cos theta two minus cos theta one, तो cos theta two, cos theta two कितना होगा जी, वन बाई रूट टू होगा, माइनस कॉस थीटा वन कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, क्योंकि थीटा वन क्या है 90 और कॉस 90 तो जीरो होता है। तो मैंने लिख दिया यहाँ पे वन बाई रूट टू। चलो अब तो सिमिलरली हम लोग कह सकते हैं कि इसके लिए भी वैल्यू क्या होगा, उतना ही होगा, पर देखो एंगल क्या है इसके लिए भी 90 45 है, ठीक है ना, इसके लिए भी क्या होगा 90 45 होगा। तो ई परपेंडिकुलर और ई पैरेलल का वैल्यू क्या होगा उसके लिए भी सेम है, ठीक है ना। आई बात समझे ना, क्या होगा जाएगा सेम हो जाएगा। तो हमें तो बस वैल्यू रखना है। चलो आप लिख दो, मैं लिखूंगा इधर की तरफ, इधर की तरफ क्या लिखूंगा, देखो ई परपेंडिकुलर कितना है, K lambda by D one plus one by root two, और ई पैरेलल, ई पैरेलल का वैल्यू कितना है, के लेमडा बाई ए इधर की तरफ K lambda by A one by root two. मैंने इसका वाला ई, ये वाला लिखा ई पैरेलल। चलो ई परपेंडिकुलर लिखते हैं। ई परपेंडिकुलर कितना आया, ये वाला आया। तो के लेमडा बाई ए, देखो खूब आराम से बता रहा हूँ आपको, ये समझ में आना चाहिए आपको। बहुत ही अच्छा प्रॉब्लम उठाया, और ऐसा ऐसा प्रॉब्लम कर लेंगे ना तो आप कोई भी एग्जाम दोगे ना तो आपको लगेगा कि हमने ऐसा प्रॉब्लम किया है, ठीक है ना। मजाक नहीं है ना कि हम लोग एक फॉर्मूला प्रूफ कर लिए और एक छोटा सा एग्जाम्पल कर लिए और आई I T N बन गए भाई साहब, ऐसा नहीं होता है, ठीक है ना। झांसे में नहीं आना भाई साहब, क्वेश्चंस तो आपको इतना करना ही करना पड़ेगा। अगर आप इतना क्वेश्चन नहीं कर रहे हो तो कहीं ना कहीं आप गलत कर रहे हो, ठीक है ना। इतना क्वेश्चंस तो करना ही पड़ेगा, मिनिमम ये तो करा रहा हूँ, इससे बहुत ज़्यादा करना पड़ेगा, ठीक है ना। लेकिन जितना हो सकता है, ठीक है ना, उतना रिक्वायर्ड जितना है उतना तो हम कराएँगे, मतलब मैं कराऊँगा ही, ठीक है ना। तो आपको थोड़ा सा है ना ध्यान रखना, ठीक है ना, ये सारे क्वेश्चंस तो करने ही पड़ेंगे, ठीक है। तो देखो इधर की तरफ क्या ई परपेंडिकुलर हो गया और ई पैरेलल कितना आया, इतना आया, K lambda by A one by root two, ठीक है। अब आप ऐसा करो, इसमें से इसको माइनस कर दो और इसमें से इसको माइनस करो, तो कितना आएगा, ऊपर में कितना आएगा देखो, तो इसमें से इसको माइनस करोगे तो one by K lambda by A है ना, वन बाई रूट टू है ना, तो वन बाई रूट टू वाला क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, तो कितना बचेगा, के लेमडा बाई ए बचा। और इसमें से इसको माइनस करोगे तो फिर से वन बाई रूट टू वाला कैंसिल होगा, तो के लेमडा बाई ए बचेगा, ठीक है। तो नेट कितना आएगा, नेट, नेट तो इधर की तरफ आएगा मस्त, और वो कितना आएगा, root two K lambda by A आएगा। मतलब हम कह सकते हैं E net will be root two K lambda by A. देखो तो रूट टू के लेमडा बाई ए एक और क्वेश्चन का आंसर आया था, है ना, किसका आया था जी, सेमी इन्फिनाइट का आया था, है ना, सेमी इन्फिनाइट का आया था। यहाँ से हम लोग जो ए डिस्टेंस पे लिए थे और ऐसे आया था और एक ऐसे आया था, तो नेट इधर की तरफ आया था रूट टू के लेमडा बाई ए, ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चंस आपको करने पड़ेंगे, ठीक है ना। चलो अब हम ऐसा करते हैं कि हमने स्ट्रेट वायर का जितना क्वेश्चन हो सकता था based on calculation of electric field intensity हम लोग सारे कर लिए हैं, ठीक है ना। अब हम लोग ऐसा करते हैं, इसी के जैसा एक और हमारे पास यूनिफॉर्म चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन है जिसका फॉर्मूला सेम टू सेम होता है, ठीक है ना, तो उसका हम लोग करेंगे और वो क्या है, रिंग है। चलो आप इसको अच्छे से लिखो। तो नेक्स्ट हम लोग देखने जा रहे हैं electric field due to uniformly charge circular arc at its centre. इस बार सर्कुलर, Circular Arc होगा, है ना। Circular Arc मतलब सर्कल का रिंग का छोटा सा पार्ट होगा और उसको हम लोग Semicircular Ring में भी तब्दील कर लेंगे और पूरा रिंग के लिए भी निकाल लेंगे। वैसे हालाँकि पूरा रिंग के लिए Electric Field हम लोग निकाले थे, लेकिन वो ऐसा था, है ना, ये एक्सिस था और इस रिंग पे चार्ज क्यू था, रेडियस आर था, इसके कारण Electric Field निकाले थे इस एक्सिस पे एक्स डिस्टेंस पे, है ना। But this time we are going to calculate electric field due to circular arc at its centre, centre पे निकालने जा रहे हैं, ओके। चलो ठीक है, तो ऐसा करते हैं ना, एक Circular Arc का आर्क ले लेते हैं, ऐसे कोई आर्बिट्रेरी Circular Arc. तो Circular Arc आप ले लो, मान लो ये सर्कल होगा, ठीक है, तो इसका छोटा सा पार्ट मैंने ले लिया ऐसे, ठीक है, ये वाला पार्ट ले लिया मैंने। इसके कारण हमें इस सेंटर पे Electric Field निकालना है, ओके, इसके कारण निकालना है Electric Field सेंटर पे। तो देखो कैसे करेंगे हम लोग। अब हमें पता है कि जब भी निकालना होता है continuous charge के लिए तो हमें टुकड़ों में डिवाइड करना पड़ता है, ठीक है ना। तो टुकड़ों में डिवाइड कर लीजिए आप इसको। टुकड़ों में कैसे डिवाइड, डिवाइड करेंगे जी, इसका रेडियस तो आर है, ठीक है, तो यहाँ से थीटा पे जाके हम लोग क्या करते हैं, डी थीटा का एलिमेंट ले लेते हैं। ये एंगल कितना होगा, डी थीटा होगा, ओके, बहुत अच्छे, ये एंगल डी थीटा होगा अपना। अब देखो ये, ये चार्ज कितना है, तो डी क्यू चार्ज है, ठीक है ना। Circular Arc का जो ये, ये तो लाइन चार्ज ही है ना, Circular Arc क्या है, लाइन चार्ज है। तो इस लाइन चार्ज का चार्ज डेंसिटी हमने ले लिया है क्या, लैम्डा ले लिया है, ओके। अब देखो ये जो डी क्यू चार्ज है ना, डी क्यू चार्ज इस लाइन में ऐसे Electric Field जनरेट करेगा, और ये Electric Field कैसा जनरेट करेगा जी, डी जनरेट करेगा, राइट। तो डी अपन लिख सकते हैं क्या, चलो लिख दो डी। डी क्या लिखोगे, के D Q by R square. अरे भाई आर ही तो दूरी है ना, के D Q by R square, okay. अब डी क्यू तो हम लोग पुट कर ही सकते हैं, तो के इंटू डी क्यू क्या लिखते हैं जी, Circular Arc में डी क्यू क्या लिखते हैं, हालाँकि लाइन चार्ज के लिए डी क्यू लिखते हैं लैम्डा इंटू डी एल, ठीक है ना। और इस केस में हम लोग क्या लिखेंगे, लैम्डा इंटू डी एल के जगह क्या लिखते हैं हम लोग, ये वाला लेंथ लिखेंगे ना। देखो तो ये लेंथ लिखेंगे तो ये लेंथ, देखो ये आर है, ये एंगल थीटा है, डी थीटा है, तो हम लोग प्लेन एंगल का कॉन्सेप्ट लगाते हैं, theta equals to L by R, ठीक है। तो ये लेंथ क्या होगा, आर डी थीटा हो जाएगा। अरे हम लोग तो डी क्यू तो क्या लिखते हैं लाइन चार्ज में, लैम्डा इंटू डी एल, दूसरे लेक्चर में बताया था electrostatics का, और फॉर Circular charge, अ, स्पेशली हम लोग लिखते हैं आर डी थीटा, डी एल तो क्या होगा आर डी थीटा, चलो ठीक है, डिवाइडेड बाई आर स्क्वायर, ठीक है। तो आर आर कैंसिल हो गया, तो हम कह सकते हैं के lambda by R into D theta, this is what D E. ये आया क्या जी, ये डी ई आया, डी इधर की तरफ जनरेट करेगा, चलो ठीक है। अब देखो ये तो एंगल क्या होगा, थीटा होगा, तो इधर की तरफ क्या कह सकते हैं हम लोग, डी ई कॉस थीटा हो जाएगा, और इसका कंपोनेंट इधर तरफ क्या आएगा जी, डी साइन थीटा। अब आपको चमक रहा होगा धीरे धीरे हम लोग वैसा ही कर रहे हैं जो हम लोग फाइनाइट Rod के लिए निकाले थे ना Electric Field, ठीक है, तो वैसा ही कुछ कुछ आ रहा है। देखो अब ये जो थीटा है, इसी थीटा पे इधर की तरफ भी तो एक एलिमेंट होगा, अब ये तो जनरेट करेगा इधर की तरफ, इधर होगा डी कॉस थीटा, इधर होगा डी साइन थीटा, ओके ठीक है। अब देखो मान लो कि हमने अगर दोनों तरफ से इक्वल इक्वल लिया है, ठीक है, जैसे मान लो अब हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, एलिमेंट तो यहाँ से लेके यहाँ तक फैला है ना, यहाँ से लेके यहाँ तक फैला हुआ है, तो हमें अगर डी एक्स निकालना है, डी एक्स निकालना है ई एक्स बोलो, डी एक्स नहीं बोल के क्या बोलेंगे हम लोग, ई एक्स बोलो। ई एक्स बोले तो electric field along x direction, okay, electric field along x direction अगर निकालना है तो हमें क्या करना होगा जी, डी ई कॉस थीटा को इंटीग्रेट करना होगा, है ना, और ई वाई निकालना होगा, डी डी ई साइन थीटा को इंटीग्रेट करना होगा। अब आप देखो कहानी तो आप समझ गई होगी अच्छे से, कहानी समझ में आ गया होगा आपको। कहानी ये है कि अगर इधर भी सेम लेंथ हो इधर भी सेम लेंथ हो तो डी ई साइन थीटा क्या होगा, कैंसिल आउट हो जाएगा, है ना। लेकिन हम लोग वैसा स्पेशल केस बाद में करेंगे, ऐसा भी लेते हैं कि दोनों अलग अलग एंगल बना रहा, मतलब अलग अलग लेंथ है। तो अलग अलग लेंथ का मतलब ये हुआ कि इस एलिमेंट से लेकर इस एलिमेंट तक हमें इंटीग्रेट करना है, तो इस सेंटर को जिस पॉइंट पर निकालना है तो उसको लोअर एंड से ज्वाइन करते हैं और अपर एंड से ज्वाइन करते हैं। और ये वाला जो एंगल है इसको आप ले लो थीटा टू, जैसा कि हमने उसमें भी लिया था, और इसको क्या ले लोगे, थीटा वन, ठीक है। तो अब आप कर दो भाई साहब, तो ई एक्स कितना हो जाएगा बताओ, डी के वैल्यू पुट करो के लैम्डा बाई आर, डी के वैल्यू क्या है, के lambda by R into D theta है, तो cos theta into D theta, same to same answer आएगा। क्या करूंगा, minus theta two to theta one, तो ई एक्स अपना हो जाएगा कितना, के लैम्डा बाई आर, और कॉस थीटा का इंटीग्रेशन साइन थीटा, ठीक है। तो sine theta one minus sine minus theta two, okay, तो माइनस माइनस तो क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो फिर से वही आया ले दे के sine theta one plus sine theta two. इसीलिए मैं यहीं पे करा देता हूँ, जैसे Rod बताता हूँ उसके बाद इसको बता देता हूँ, ताकि हम लोग को फॉर्मूला रटने में आसानी हो। एक फॉर्मूला रटेंगे और दो काम अपना हो जाएगा, ठीक है ना। अच्छा जी, अगर आपको ई वाई निकालना है तो ई वाई निकालने के लिए क्या करना होगा, integration of D E sine theta, okay. E Y निकालना है तो integration of D E sine theta और के lambda by R into D theta put करो, के lambda by R sine theta D theta, okay, integration minus theta two to theta one, ठीक है। मैं इसको यहाँ लिखूंगा तो अपना ई वाई क्या हो जाएगा, तो ई वाई हो जाएगा कितना, के लेमडा बाई आर, और इसका क्या होगा जी, माइनस कॉस थीटा होगा, ये थीटा वन है ना, माइनस कॉस थीटा होगा। तो यहाँ पे क्या आता है हम लोगों का, minus cos theta one minus minus plus हो जाएगा, ठीक है ना। तो कितना हो जाएगा जी, cos theta two minus cos theta one, ठीक है। So this is the component of electric field along Y direction. अब देखो दिस इज ई वाई, अब ई वाई नीचे होगा कि ऊपर होगा आपको पता है, ठीक है ना। Rod वाला कॉन्सेप्ट आपको लगा देना है, Rod वाला कॉन्सेप्ट लगाना है। जस्ट फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एक एग्जाम्पल ले लूँ, मान लो एक सर्कुलर ये आर्क है, ठीक है, और ये, ये सेंटर है, ठीक है। तो एक ये एंड हुआ, एक ये एंड हुआ। ये मान लो आप ये वाला है आपको 30 डिग्री, ठीक है, और ये है 45 डिग्री, ठीक है। ये वाला 45 डिग्री है और ये वाला 30 डिग्री है। तो अब देखो इस पॉइंट पे एक तो, एक तो इधर की तरफ तो होना ही है, एक तो इधर की तरफ तो होना ही है, ठीक है। अब जिधर की तरफ एंगल ज़्यादा होगा वो लेंथ ज़्यादा होगा, इधर का लेंथ क्या होगा, कम होगा, ठीक है ना। दिख नहीं रहा था, अच्छा इस पॉइंट पे लेंगे तो ये आप लाइन ज्वाइन करो तो ये वाला ज़्यादा एंगल है ना, 45 और ये 30। अब आपको समझ में आएगा, थोड़ा दिखना भी तो चाहिए भाई साहब, है ना। डायग्राम थोड़ा सा गलत हो गया था, चलो ठीक है। एक्चुअली ये मैंने 45 लिया था, लेंथ छोटा दिख रहा था, जो बड़ा दिखना चाहिए ना। चलो तो एक तो कंपोनेंट क्या होगा, इधर की तरफ होगा, इसमें तो कोई भी डाउट नहीं है, कोई भी शक वाली बात नहीं है भाई साहब। और दूसरा कंपोनेंट वाई डायरेक्शन में होना, अब वाई डायरेक्शन में होगा तो किधर की तरफ होगा, ऊपर होगा कि नीचे होगा? तो जिधर की तरफ लेंथ ज़्यादा होगा वो प्रोड्यूस नेट करेगा नीचे की तरफ। देखो ये वाला जो पार्ट होगा इधर प्रोड्यूस करेगा और ये वाला पार्ट इधर प्रोड्यूस करेगा, तो ये ज़्यादा है इसलिए इसका वाई कंपोनेंट इसके वाई कंपोनेंट जो इधर की तरफ आएगा ना ऊपर की तरफ, उसके रेस्पेक्ट में ज़्यादा होगा, तो नेट किधर आएगा, नीचे आएगा। अब ध्या-, अब देखो इसमें कुछ भी नहीं करना, अगर आपको Rod वाला समझ में आ गया तो ये भी समझ में आ गया है, ठीक है ना। जिधर बड़ा लेंथ होता था उसके अपोजिट में वाई कंपोनेंट देते थे, इसमें क्या बोलेंगे, इसमें बड़ा लेंथ जिधर होगा मतलब बड़ा एंगल जिधर होगा उसके अपोजिट में हमें क्या देना है, वाई कंपोनेंट देना है। ओके ओके, तो हम लोग ये बोल देंगे ई एक्स है और ये क्या बोल देंगे ई वाई है, और आप ई एक्स ई वाई लिख सकते हो, लिख दो भाई साहब। ई एक्स क्या हो जाएगा, तो के लेमडा बाई आर, इसका चार्ज डेंसिटी लेमडा दिया हुआ है, साइन कितना, थीटा वन कितना है, 45 प्लस साइन 30, ओके। और ई वाई लिखना है तो ई वाई लिखोगे तो क्या लिखोगे, के lambda by R cos theta two, theta two is what, 30 ना, तो 30 माइनस कॉस 45, ठीक है। तो क्या आप अब इस, इसका आंसर वेक्टर में लिख सकते हो, वेक्टर में क्या लिखोगे बताओ, इसका वैल्यू निकाल सकते हैं के lambda by R, sine 45 is one by root two plus one by two calculate कर लेंगे, यहाँ भी क्या होगा root three by two minus one by root two होगा, जो भी होगा। ये देखो ये पॉजिटिव होगा नीचे की तरफ, है ना, तो मैं लिख सकता हूँ E X I cap plus E Y J cap लिखूंगा क्या, नहीं जे कैप नहीं लिखूंगा, देखो तो ये नीचे की तरफ है ना, तो ई वाई तो लिखा माइनस जे कैप लिखूंगा। So this will be right answer. Okay, Circular Arc के लिए हम लोग इस तरह से निकालते हैं, और टोटली क्या है जी, Rod के तरह ही है इसका भी कॉन्सेप्ट, कंप्लीट कॉन्सेप्ट, कुछ भी अलग नहीं है, ठीक है। तो इसमें भी दो चार एग्जाम्पल से स्पेशल केस करेंगे हम लोग, आप इसको लिखिए अच्छे से।
तो हमने लिखा है Electric field x component इधर की तरफ और वाई कंपोनेंट जिधर भी हम लोग अपने एक्सपीरियंस से निकाल लेते हैं ई एक्स ई वाई, ठीक है। ऐसा तब होगा जब थीटा वन क्या होगा, ज़्यादा होगा, इसलिए नेट कंपोनेंट नीचे की तरफ होगा, ठीक है, और थीटा टू ज़्यादा होगा तो नेट कंपोनेंट ऊपर की तरफ होगा। अच्छा जी, तो इसमें एक चीज़ हमने लिया था ना कि ये जो लेमडा था ना भाई साहब, लेमडा क्या था, पॉजिटिव था, मतलब चार्ज जो रिंग था वो कैसा नेचर का था, पॉजिटिव नेचर का, ठीक है। और सिंपली वही कंसेप्ट फिर से लगा देंगे, अगर रिंग कैसा रहता, नेगेटिव रहता तो क्या होता, उसके तरफ हो जाता, है कि नहीं। नेगेटिव रहता तो क्या होता, उसके तरफ हो जाता, मतलब जो भी हम लोग Electric Field का डायरेक्शन दे रहे हैं, ठीक है, उसके क्या हो जाएगा, अपोजिट हो जाएगा, ठीक है ना। पॉजिटिव रहने से अवे फ्रॉम रिंग और नेगेटिव रहने से उधर हो जाएगा, और ये वाला क्या चला जाएगा, ऊपर चला जाएगा, ठीक है ना। जैसे कि हमने एग्जाम्पल लिया था यहाँ पे, यहाँ पे जो एग्जाम्पल हमने लिया था 45 और ये 30 है, ठीक है। तो अगर ये नेगेटिव होता, अगर ये नेगेटिव नेचर का होता तो मेरा नेट फील्ड किधर होता, एक इधर होता, ठीक है, और ये तो नीचे प्रोड्यूस करता है ना। अगर पॉजिटिव होता तो मतलब जो एक था हमारा इधर और इधर था ना, तो अब क्या हो जाएगा, अगर नेगेटिव हो जाएगा तो ये वाला इधर पलट गया और ये नीचे था तो ऊपर हो जाएगा। So this is, this will be what, E Y, और ये होगा ई एक्स। अगर ये क्या हुआ, नेगेटिव हुआ तो सिंपली जो आप पॉजिटिव के लिए कॉन्सेप्ट लगा रहे हो, अगर नेगेटिव चार्ज हुआ तो फॉर्मूला तो सेम होगा, बस डायरेक्शन क्या कर देंगे हम लोग, उलट देंगे भाई साहब, अपोजिट कर देंगे। ओके चलो ठीक है। अब देखो इसको हम लोग स्पेशल केस बनाते हैं थोड़ा। स्पेशल केस में क्या करें बताओ, स्पेशल केस के लिए, स्पेशल केस के लिए आप ऐसा करो, एक हमने क्या लिया, quarter Circle लिया, ठीक है ना, quarter Circle लिया लेमडा चार्ज डेंसिटी का, ठीक है, इसका इस पॉइंट पे निकालना है, ठीक है। तो आप इसके लिए थीटा वन लिखो, थीटा वन क्या होगा, यही लाइन है ना, तो थीटा वन तो क्या होगा जी, 90 होगा, ठीक है, और थीटा टू कितना होगा, तो थीटा टू तो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। लोअर एंड को इस लाइन से मिलाना है तो क्या होगा, जीरो होगा, ठीक है। अब देखो ई एक्स, ई एक्स तो इधर आना है और ई वाई किधर होगा, देखो पूरा का पूरा ऊपर ही है ना, नीचे तो है ही नहीं, कम ज़्यादा का तो बात ही नहीं इसमें। आपको समझ में आ रहा होगा, सेम टू सेम मैं अभी पढ़ा रहा हूँ दोबारा, ठीक है। तो इधर की तरफ क्या हो गया, ई एक्स हो गया, और इधर की तरफ क्या हो गया, ई वाई हो गया, ठीक है। तो मैं लिख दूंगा E X will be K lambda by R sine ninety plus sine zero, तो ये कितना आ गया जी, के लेमडा बाई आर आ गया ई एक्स। ओके, अच्छा ई वाई लिखोगे तो, ई वाई लिखोगे तो क्या लिखोगे, K lambda by R cos zero minus cos ninety, है ना, cos theta two minus cos theta one रखते हैं। So this time E Y, E Y कितना हो जाएगा जी, के लेमडा बाई आर, ये भी हो गया। देखो तो ये वैसा ही हुआ ना, कैसा, सेमी इनफाइनाइट था, तो सेमी इनफाइनाइट ऐसा वाला Rod था ना, तो इस पॉइंट पे अगर हम लोग निकाले थे, इधर की तरफ क्या था, इन्फिनिटी था, तो एक इधर कंपोनेंट आया था, इधर कंपोनेंट आया था, दोनों का वैल्यू कितना था, K lambda by R, K lambda by R आया था, है ना। तो वैसे ये भी आया, इस पॉइंट पे कितना है, के लेमडा बाई आर है और ये भी कितना है, के लेमडा बाई आर है, ठीक है। तो नेट कितना होगा जी, तो नेट तो कैसा होगा, इधर की तरफ होगा, और इसका वैल्यू कितना होगा, तो रूट टू के लेमडा बाई आर। अरे ऐसी होगा ना, अगर ये नेगेटिव होता तो पूरा का पूरा क्या होता, अपोजिट हो जाता। नेगेटिव के लिए अगर मैं लिखूं, मान लो ये नेगेटिव नेचर का अगर होता तो मेरा कंपोनेंट किधर जाता बताओ, कंपोनेंट किधर जाता, तो एक्स के लिए इधर जाता है तो इस बार इधर हो जाएगा, और वाई के लिए नीचे जाता है तो ये क्या हो जाएगा, ऊपर हो जाएगा, और नेट इधर की तरफ जाता है, और कितना वैल्यू होता है, रूट टू के लेमडा बाई आर, ठीक है। तो हम लोग Rod की अगर बात करें तो Rod में सेमी इन्फिनाइट और सर्कल में जी, सर्कल में quarter Circle का फॉर्मूला क्या होगा, सेम होगा, और वैल्यू इसमें सेंटर पे और उसमें, उसमें क्या होता है, डी डिस्टेंस पे, ठीक है ना। Electric Field का वैल्यू क्या होगा, सेम होगा, ठीक है। आप इसको लिखते रहो साइमल्टेनियसली। चलो एक और स्पेशल केस करते हैं हम लोग, ठीक है। स्पेशल केस था ये, स्पेशल केस में हमने क्या लिया जी, quarter Circle लिया, ठीक है ना। अगर मान लो मैं इस बार लेता हूँ Semicircle, Semicircle लेंगे अगर हम लोग तो Semicircle के लिए कैसा होगा, this is the Semicircle, ठीक है, ये Semicircle होगा। तो इस पॉइंट पे Electric Field ये पॉजिटिव मैंने लिया है तो इधर की तरफ होगा, और वाई तो इसमें होगा ही नहीं क्योंकि ये जितना लेंथ है उतना ही लेंथ ये है, तो वाई कैंसिल, वाई कंपोनेंट क्या होगा जी, कैंसिल आउट हो जाएगा। ओके, तो आप लिख दो भाई साहब। अब इसके लिए थीटा वन कितना लिखोगे बोलो, थीटा वन कितना होगा, theta one is 90 and theta two is also 90, so we can say E X is how much, two K lambda by R हो जाएगा। अरे देखो 90 90 को तो वन प्लस वन टू हो जाएगा, तो टू के लेमडा बाई आर हो जाएगा। और ई एक्स हम लोग अगर के के वैल्यू रखोगे one by four pi epsilon naught, तो फोर कैंसिल होगा टू से, तो बचेगा कितना, lambda by two pi epsilon naught R, where R is radius of Circular Arc, ठीक है ना। तो सोचो ऐसा फॉर्मूला देखा कि नहीं देखा, बताओ। ऐसा फॉर्मूला किसमें देखा था हमने, ऐसा देखा था इन्फिनाइट Rod के लिए, है ना। इन्फिनाइट Rod के लिए सिर्फ और सिर्फ एक ही कंपोनेंट होता है अलोंग एक्स, हम लोग कहते थे उसको मैं क्या है जी, परपेंडिकुलर कंपोनेंट, है ना। Rod पे परपेंडिकुलर कंपोनेंट क्या होता था, ई एक्स कहते थे हम लोग, ठीक है ना। हालाँकि ई वाई कह सकते हैं, लेकिन हम लोग क्या बोलेंगे जी, परपेंडिकुलर कंपोनेंट इतना होता था, एक ही कंपोनेंट होता था, और, और पैरेलल कंपोनेंट क्या होता था, कैंसिल होता था। इसमें भी हम लोग कह सकते हैं कि सिर्फ ये वाला कंपोनेंट आया है, ठीक है, और वाई क्या हो गया, कैंसिल आउट हो गया है। मेरी बात समझ आई क्या, ठीक है। अगर मान लो यही Semicircle ऐसे रहता, अगर ये Semicircle ऐसे होता तो क्या होता, ऐसे आता, और इसका वैल्यू क्या होता है, टू के लेमडा बाई आर। मेरी बात समझ आई क्या? ठीक है। अब देखो इसका करने का एक और तरीका है, मैं आपको वो भी बताता हूँ, ठीक है ना। आप इसको लिख लो, मैं इसको मिटाऊंगा। तो जैसा कि हमने इसका निकाला, Electric Field सिर्फ और सिर्फ किधर तरफ आया जी, एक्स की तरफ आया, और वाई हमने क्या किया, एक्सपीरियंस से देखा कि ऊपर भी लेंथ और नीचे भी लेंथ क्या है, सेम सेम है, इसलिए ई वाई क्या होगा, कैंसिल हो जाएगा। अगर आप फॉर्मूला यूज़ करना चाहते हो तो फॉर्मूला भी यूज़ करोगे तो आंसर वही आना है भाई साहब, नाइन्टी नाइन्टी है और ई वाई के लिए तो कॉस यूज़ करते हैं ना, तो कॉस नाइन्टी माइनस कॉस नाइन्टी तो जीरो माइनस जीरो जीरो हो जाएगा, तो फॉर्मूला भी यूज़ करोगे तो आंसर आपका उतना ही आना है। चलो मैंने अभी आपको बोला कि हम लोग कैलकुलेट करेंगे क्या, एक अलग सा मेथड होगा, और ये अलग सा मेथड का खूबसूरती ये है कि आपको नेट Electric Field ये डायरेक्ट दे देगा। जैसे इसमें हम लोग क्या करते हैं, ई एक्स निकालते हैं, फिर ई वाई निकालते हैं, जैसे कि इसमें भी हमने ई एक्स ई वाई निकाला था, ठीक है ना, और उसके बाद हम लोग नेट निकालते हैं, ठीक है ना। तो इसमें क्या होगा, इस मेथड में डायरेक्ट हम लोग नेट Electric Field निकाल लेते हैं और उसका डायरेक्शन भी हम लोग डायरेक्ट दे देते हैं, ठीक है। तो देखो क्या होगा, जैसे मान लो ये सर्कल है, थोड़ा अच्छा सर्कल रहेगा तो ज़्यादा अच्छा मजा आएगा, है ना। तो देखो मैंने आर्बिट्रेरी सर्कल लिया, आर्बिट्रेरी मतलब कोई भी एक सर्कल ले लिया, कोई स्टैंडर्ड सर्कल नहीं लिया, कोई भी एक सर्कल लिया जो मतलब कोई भी एक Circular Arc लिया जो अपने यहाँ पे कितना एंगल बनाएगा, थीटा बनाएगा। हमने लिया कि इसमें एंगल कितना बनाएगा, थीटा बनाएगा। ओके नो प्रॉब्लम, यहाँ पे एंगल कितना बनाया जी, थीटा बनाया, राइट। अब देखो हम लोग करते क्या है, ध्यान से समझना, करते क्या है ना कि हम लोग एंगल बाइसेक्टर एक लाइन ले लेते हैं। क्या लेंगे ये हम लोग, एंगल बाइसेक्टर। अब एंगल बाइसेक्टर लेंगे तो हमें तुरंत चमक जाएगा भाई साहब, अगर ये एंगल बाइसेक्टर है मतलब ये वाला जो एंगल होगा ना, ये जो एंगल होगा, ये वाला जो एंगल होगा ये थीटा बाई टू होगा, और ये वाला एंगल भी थीटा बाई टू होगा, ये तो हमारा थीटा है ही पूरा एंगल, ठीक है। अब देखो इस पॉइंट पे अगर आप ये वाला एलिमेंट लेते हो, ये एलिमेंट लेते हो, ये वाला एलिमेंट, तो ये इधर की तरफ प्रोड्यूस करेगा डी, है ना, डी प्रोड्यूस करेगा। मैंने एलिमेंट ऐसा करते हैं हम लोग, इसमें थीटा यूज कर लिया है ना, जब थीटा नहीं यूज करते तो क्या लेते थे एलिमेंट हम लोग, थीटा पे जाके डी थीटा लेते थे, यहाँ पे हमने थीटा यूज कर लिया तो हम लोग क्या ले, लेना चाहिए जी, अल्फा पे जाके डी अल्फा लेना चाहिए, राइट। अल्फा पे जाके डी अल्फा ले लेते हैं। तो हमने यहाँ से अल्फा एंगल बनाया एक, और यहाँ पे ये जो एलिमेंट लिया है, यहाँ पे जो एंगल बन रहा है वो डी अल्फा बन रहा है, और यहाँ पे जो चार्ज आएगा वो क्या आएगा, डी क्यू चार्ज आएगा, और इस Circular Arc का लीनियर चार्ज डेंसिटी लेमडा हमने लिया है। ओके, अब ये अल्फा है तो ये क्या होगा, अल्फा होगा, और इधर की तरफ क्या आएगा जी, DE cos alpha. Okay, DE cos alpha आएगा, और इधर की तरफ क्या आएगा, डीई साइन अल्फा आएगा।
नो प्रॉब्लम, साइन अल्फा आएगा। अच्छा अब देखो ध्यान से, इधर की तरफ जितना एलिमेंट है ना उतना ही एलिमेंट इधर भी है, जितना लंबाई इधर है उतना लंबाई इधर है, मतलब ये वाला जितना भी प्रोड्यूस इधर करेगा, इसका इधर कंपोनेंट होगा, इधर कंपोनेंट होगा, उतना ही ये भी प्रोड्यूस करेगा, ये ऊपर प्रोड्यूस करेगा। अब इधर प्रोड्यूस करेगा, इधर कंपोनेंट आएगा, एक वाई कंपोनेंट आएगा। तो तुम्हें क्या समझ में आया जी, वाई कंपोनेंट क्या होगा, कैंसिल आउट हो जाएगा। अरे भाई वही तो मैं बोल रहा हूँ ना कि अगर दोनों तरफ सेम लेंथ रहे, सेम एंगल रहे, तो वाई कंपोनेंट तो क्या होना है, कैंसिल आउट होना है। यहाँ भी देखो तो यहाँ भी ये वाला ये वाला एंगल सेम था, तो वाई कंपोनेंट क्या हो गया था, कैंसिल हो गया था। तो यहाँ पे मैंने ले लिया पहले ही कि हम लोग एंगल बाइसेक्टर के अलोंग निकाल रहे हैं, तो एंगल बाइसेक्टर लेंगे तो ये एंगल ये एंगल सेम है, इसलिए वाई कंपोनेंट क्या है, कैंसिल होना। अब आपको समझ में आ गया कि इस मेथड में हमें तो डायरेक्ट नेट Electric Field निकलेगा और वो सिर्फ क्या देगा जी, U, uh, D E cos alpha दे देगा। हमें तो यही इंटीग्रेट, इंटीग्रेट करना है और ये डायरेक्ट क्या दे देगा, ई नेट दे देगा। मेरी बात समझ ना? हम लोग डायरेक्ट क्या करेंगे, एंगल बाइसेक्टर लाइन ड्रॉ कर देंगे और वहीं से पता चल जाएगा कि net electric field due to Circular Arc क्या होगा, along the angle bisector. Okay, along the angle bisector. तो हम लोग लिख देंगे यहाँ पे अब के, के डी क्यू ना, तो डी क्यू क्या लिख दिया, lambda R D theta by क्या लिखोगे, आर स्क्वायर इंटू, देखो डी थीटा नहीं लिखना पड़ेगा क्योंकि हमने क्या लिया है, डी अल्फा लिया है, तो यहाँ पे क्या करते हैं, D alpha cos alpha. Okay, integrate कर दिया। और अल्फा कहाँ से कहाँ तक वैरी करेगा, अल्फा कहाँ से कहाँ तक वैरी करेगा, तो अल्फा वैरी करेगा minus theta by two to plus theta by two तक, है ना। इधर थीटा टू लिया था, उधर थीटा वन लिया था पहले वाले एक्सप्रेशन में, ठीक है। तो minus theta two to plus theta one किया था। यहाँ पे क्या करेंगे हम लोग, minus theta by two to plus theta by two. Okay, चलो कर लो अब तो। तो Electric Field जो नेट होगा के लेमडा, के लेमडा आर आर तो कैंसिल हो गया, तो के lambda by R cos alpha into D alpha integration minus theta by two to theta by two हो गया। ओके, तो के lambda by R, के लेमडा बाई आर और cos alpha will be sine alpha, और साइन अल्फा लिख दिया हमने यहाँ पे, और यहाँ पे लिमिट लगा देंगे theta by two minus theta by two. भाई साहब कहानी है अब तो sine theta by two minus sine minus theta by two, और sine minus theta by two क्या होगा जी, माइनस बाहर आ जाएगा तो प्लस हो जाएगा, मतलब इसमें तो आपको ऐसा होगा sine theta by two plus sine theta by two, ऐसा होगा ना, बिल्कुल होगा। तो क्या लिख सकते हैं, टू के lambda by R sine theta by two is the net electric field.
at centre. This is the net electric field at centre and the direction of this net electric field is along the angle bisector. अरे भैया ये तो बहुत ही आसान आ गया ना, ये तो डायरेक्ट क्या दे रहा है आपको, नेट Electric Field दे रहा है और डायरेक्शन भी दे दे रहा है कि नहीं, ठीक है। लेकिन इसको पढ़ने से पहले इसका फील लेना जरूरी था, इसलिए मैंने इसको बताया आपको, ठीक है ना। तो देखो ये फॉर्मूला भी इसका, इसके लिए दे सकता है, यही फॉर्मूला इसके लिए भी दे सकता है, बस ध्यान रखना होगा कि थीटा हमारा क्या है, थीटा हमारा क्या है। तो theta is the what, angle at the centre, ठीक है ना, ठीक है ना। तो एंगल हमें तो पता चल ही जाएगा। अब देखो सेमी, Semicircular होगा तो एंगल कितना बनाएगा, पाई बनाएगा। quarter सर्कल होगा तो कितना एंगल बनाएगा, पाई बाई टू बनाएगा। देखो अभी हमने quarter सर्कल ही निकाला था ना, quarter सर्कल के लिए निकाला था ना, ऐसे किया। अब इस पॉइंट पे निकालना है तो हमें करना क्या है ना, हम, हमें तो क्या करना है जी, एंगल बाइसेक्टर। तो एंगल बाइसेक्टर क्या होगा, इस सेंटर से ऐसे एंगल बाइसेक्टर कर दिया, ऐसे ये लाइन 45 45 जो भी है, हमें तो पूरा एंगल रखना है ना, ठीक है ना। थीटा की जगह क्या रखना है, पूरा एंगल, क्योंकि मैंने हमारा पूरा एंगल जो आर्क बना रहा था वो पूरा थीटा बना रहा था, ओके। अब देखो अगर ये पॉजिटिव चार्ज का है लेमडा तो इधर की तरफ होता है कि नहीं, और एक नेगेटिव की होता तो इधर की तरफ होता। तो ऐसा करते हैं पॉजिटिव ले लेते हैं, तो हमें पता चल गया कि यहाँ पे जो Electric Field होगा टू के lambda by R sine theta by two होगा। तो मैंने लिख दिया टू के लेमडा बाई आर साइन कितना जी, थीटा कितना है 90, तो 90 बाई टू कितना 45, तो ये वन बाई रूट टू हो जाएगा ना, वन बाई रूट टू, और ये टू है तो क्या होगा रूट टू के लेमडा बाई आर हो गया। This is what E net. अरे यही तो निकाला था, यही तो निकाला था। अब देखो अगर Semicircle के लिए करते हो तो, तो हमने क्या ले लिया, Semicircle ड्रॉ करके क्या ले लिया, एंगल बाइसेक्टर, और इधर की तरफ होगा, और डायरेक्ट फॉर्मूला में पुट करो टू के lambda by R sine pi है ना, तो पाई बाई टू करना पड़ेगा, थीटा क्या है पाई है तो पाई बाई टू करना पड़ेगा, तो ये कितना, ये वन हो गया, तो Electric Field कितना आ गया टू के लेमडा बाई आर. अरे आया ना, ऐसे Electric Field होता है नेट Electric Field. तो डायरेक्ट ये फॉर्मूला की खूबसूरती क्या है जी, वो direct direction of Electric Field दे देता है और नेट Electric Field भी दे देता है, ठीक है ना। एक चीज और मैं आपको बताना चाहूंगा, चलो इधर की तरफ इसको चिपकाता हूं। देखो कभी-कभी क्या होता है कि Circular Arc में ना वो लेमडा नहीं दे के क्या दे दिया रहेगा, चार्ज दिया रहेगा। मतलब हमने क्या दिया था, Circular Arc का चार्ज डेंसिटी दिया था ना। अगर मैं इसको दे देता क्यू, हमने बोलता कि सर्कुलर चार्ज जो है उसका, उस पे चार्ज क्या है, क्यू है, तो what is the electric field at the centre? तो this is the electric field at the centre, but this electric field is in terms of charge density lambda. लेकिन हम निकालने जा रहे हैं इन टर्म्स ऑफ चार्ज क्या होगा। तो कुछ नहीं करना भाई साहब, चार्ज लिखना है ना। तो लेमडा इक्वल्स टू क्या लिख दोगे, लेमडा तो चार्ज डेंसिटी है, ठीक है, तो total charge by total length लिखना है। तो लेमडा इक्वल्स टू क्या, मान लो उस पर चार्ज क्यू है और थीटा एंगल बना रहा है, उस पर टोटल चार्ज क्या है, क्यू है, और ये एंगल कितना बना रहा है, थीटा, तो इसका टोटल लेंथ कितना हुआ, मैं तो लेमडा को उड़ाऊंगा चार्ज के टर्म में लिखूंगा, लेमडा को उड़ा के चार्ज के टर्म में लिखूंगा, ओके। तो ये थीटा है और ये, ये थीटा है, रेडियस आर है, तो इसका लेंथ कितना हो जाएगा जी, आर थीटा। अरे प्लेन एंगल के फॉर्मूला से ये थीटा है, रेडियस आर है, तो ये आर्क लेंथ कितना होगा, आर इंटू थीटा होगा। तो मैंने लिख दिया आर इंटू थीटा। अब हम उड़ा देंगे उसको भाई साहब, टू के लेमडा को क्या रख दूं, क्यू बाई आर तो पहले से है, और क्यू बाई क्या लिख दिया, आर इंटू थीटा, ठीक है, into sine theta by two. Any problem? हमने ऐसा लिखा, ओके। तो आप लिख दो अब Electric Field इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, देखो two K Q by R square sine theta by two by theta, ठीक है, ऐसे लिख सकते हैं। इसको और अच्छे से लिखना है तो ऐसे भी लिख सकते हो, K Q by R square sine theta by two divided by theta by two. अरे रे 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 रे, डर लगा क्या? देखो तो मैंने ऐसा इसलिए लिखा कि मुझे थोड़ा अच्छा लग रहा है। अच्छा इसलिए लग रहा है कि K Q by R square, K Q by R square, हम लोग का Electric Field का फॉर्मूला क्या होता है, K Q by R square के टर्म में होता है ना। तो देखो यहाँ पे K Q by R square हो गया, इसका तो कोई यूनिट ही नहीं है भाई साहब, है ना। तो sine theta by two by theta by two. आपको जो पसंद हो वो याद कर लो, आपको ये अच्छा लग रहा तो ये याद कर सकते हो, आपको ये अच्छा लग रहा तो ये याद कर सकते हो। ये मैंने चार्ज के टर्म में दे दिया, ये लेमडा के टर्म में दे दिया, ठीक है, हालांकि दोनों ही अच्छा है, ठीक है ना। तो इसकी खूबसूरती क्या थी, ये डायरेक्ट Electric Field देता है, ठीक है ना। तो अभी हमने क्या पढ़ा, Rod का Electric Field निकाला और उसमें हमने स्पेशल केस करा इन्फिनाइट के लिए, सेमी इन्फिनाइट के लिए, और ढेर सारा प्रॉब्लम किया कॉम्बिनेशन ऑफ Rod से, ठीक है ना। यहाँ भी हमने क्या किया, सर्कल का निकाला, आर्क का निकाला और स्टैंडर्ड केस किया, और इसमें भी ऐसा करते हैं, दो तीन प्रॉब्लम करते हैं ठीक ठाक, उसके बाद फिर हम लोग Rod और Ring को मिला के प्रॉब्लम करेंगे, ओके। चलो लिखो इसको अच्छे से। चलो एक प्रॉब्लम सेट करते हैं हम लोग। मान लो आप कि ये है आपका सर्कल, ओके, ये है सर्कल, ओके। अब ये सर्कल है तो मैंने क्या बोला कि इसका चार्ज डेंसिटी लेमडा ही है, लेकिन इस पे ना पॉजिटिव पॉजिटिव चार्ज है, ठीक है, इस पे पॉजिटिव पॉजिटिव चार्ज है और इस पे नेगेटिव नेगेटिव चार्ज है। तो इसको हम लोग कैसे देखेंगे जी, quarter Circle की तरह देखेंगे, राइट। कैसे देखेंगे, quarter Circle की तरह। तो जो मैंने पहला मेथड बताया ना कि quarter Circle के लिए के lambda by R, के लेमडा बाई आर आता है, दो कंपोनेंट होता है। दूसरे में क्या बोला कि नेट Electric Field दे देता है, वो क्या देता है जी, नेट Electric Field देता है, ठीक है। तो quarter Circle के सर्कल के लिए ना के lambda by R, के लेमडा बाई आर से करते हैं ना तो ज़्यादा आसान होता है, ठीक है ना। और सारा चीज़ हमारे दिमाग में रहेगा ना और हो भी जाएगा, आप उसको बार बार रिविजन करोगे तो हो जाएगा, ठीक है ना। तो हम लोग सारे क्वेश्चंस को हम लोग अलग-अलग तरीके से अप्लाई करके जो हमें आसान लगेगा उसे अप्लाई करेंगे और क्वेश्चन करेंगे, ओके। चलो ठीक है। तो ये जो पॉजिटिव है ना, ऐसा करो पहले के lambda by R, के लेमडा बाई आर वाला से करते हैं। तो ये जो पॉजिटिव है इसका एक अवे ऐसे देगा, इधर की तरफ देगा एक, और एक इधर की तरफ देगा। कितना कितना देगा जी, के lambda by R, के लेमडा बाई आर। मैंने ई के वैल्यू लिख दिया कितना, के लेमडा बाई आर देगा, no problem, के lambda by R, के लेमडा बाई आर दिया, ठीक है। अच्छा ये निगेटिव है तो निगेटिव है तो जस्ट उसके क्या हो जाएगा, अपोजिट हो जाएगा। मतलब अगर हम लोग यहाँ पे पॉजिटिव लेते तो एक तो इधर आता और एक इधर आता, लेकिन ये निगेटिव है तो एक इधर चला जाएगा, एक ऊपर चला जाएगा, ठीक है ना। ये निगेटिव है, कैसे करते हैं कंपोनेंट, कैसे करते हैं एक बार मैं आपको थोड़ा सा फिर से बता देता हूँ। इसमें लोग क्या करेंगे ना, एक एलिमेंट ऐसे ले लेंगे और ये इधर देगा, ये एलिमेंट इधर देगा, तो इसका एक कंपोनेंट इधर आएगा, एक कंपोनेंट इधर आएगा, और दोनों कंपोनेंट का वैल्यू क्या होगा, के lambda by R, के लेमडा बाई आर होगा, ठीक है ना। अच्छा इस पे अगर कोई एलिमेंट लेते हो तो ये एलिमेंट क्या है, इधर देगा, क्योंकि ये निगेटिव है तो इधर की तरफ देगा। तो एक कंपोनेंट किधर होगा बताओ, एक कंपोनेंट होगा इधर की तरफ और एक कंपोनेंट होगा इधर की तरफ। अरे होगा ना, एक कंपोनेंट किधर की तरफ होगा जी, ऊपर की तरफ हो जाएगा, और एक कंपोनेंट इधर की तरफ हो जाएगा। तो अब देखो ये वाला और ये वाला क्या हो गया, कैंसिल आउट हो गया, क्योंकि हमने डेंसिटी तो क्या दिया है, सेम दिया है, तो ई ई देगा दोनों, ठीक है। और ये वाला क्या होगा, ऐड हो जाएगा, तो यहाँ पर ई नेट कितना हो जाएगा, E net will be two K lambda by R. देखा Semicircle ही था, लेकिन चार्ज का कॉम्बिनेशन मैंने चेंज कर दिया तो भी आंसर टू के बाई लेमडा ही आ रहा है, टू, टू के लेमडा बाई आर ही आया है, लेकिन डायरेक्शन चेंज हो गया। अगर मैंने, मैं दोनों पॉजिटिव लेता हूँ, अगर दोनों पॉजिटिव लेता हूँ, पूरा का पूरा अगर ये सारा सारा पॉजिटिव ले लिया तो यहाँ पे ऐसे होगा, और कितना होगा वैल्यू, टू के लेमडा बाई आर होगा। लेकिन यहाँ पे नेट Electric Field किधर है, इधर है, नेट Electric Field इधर है, इतना। ओके चलो एक और करते हैं हम लोग। मान लो आप कि ये पूरा ये सर्कल है और ये सर्कल है और ये पॉजिटिव है, ठीक है, ये पार्ट क्या है, पॉजिटिव है, कितना पार्ट, ये पूरा पार्ट, और ये इतना सा छोटा सा पार्ट क्या है, नेगेटिव है, और इस सेंटर पे निकालना है। और lambda is the charge density, मतलब यहाँ से यहाँ तक क्या होगा, प्लस लेमडा होगा, और इधर वाला क्या होगा, माइनस लेमडा होगा। ओके, इस सेंटर पे निकालना है। तो ऐसा करते हैं ना, के लेमडा बाई आर, के लेमडा बाई आर से कर लेते हैं, क्या टेंशन है, के lambda by are, के लेमडा बाई आर से कर लेते हैं। तो क्योंकि वो कंपोनेंट में दिखता है इसलिए हमारा क्या होता है, आसान होता है, इसलिए मैंने उसको बताया था, ऐसा नहीं कि टाइम पास के लिए नहीं बताया था, ठीक है ना। तो चलो करते हैं हम लोग। ये जो पार्ट है ना, ये के लेमडा बाई आर इधर दिया और इधर दिया। चलो साफ साफ अच्छे से लाइन ड्रॉ करेंगे ताकि हम लोगों को काउंट करना है। ये, ये भी के लेमडा बाई आर है, ये भी के लेमडा बाई आर है। ओके, ये वाला जो पार्ट है ना, ये वाला, ये किधर देगा, इधर इसका कंपोनेंट आएगा तो एक नीचे देगा और एक इधर देगा, ठीक है। इसका भी हमने कर दिया। इसका देखो, इसका ये क्या होगा, इसका इस पे एलिमेंट लोगे आप तो इधर देगा, तो एक जाएगा इधर और एक जाएगा इधर, ठीक है। ये हमने इस पार्ट का कर लिया। ओके, अब थोड़ा इसको हम लोग करते हैं अलग कलर से। तो ये नेगेटिव है तो इस पॉइंट ये, ये एलिमेंट लोगे अगर तो इधर की तरफ प्रोड्यूस करेगा नेट, नेट तो इधर आएगा, नेट तो टुवर्ड्स द चार्ज आएगा, तो एक कंपोनेंट आएगा इधर की तरफ और एक कंपोनेंट आएगा इधर की तरफ। ये भी के लेमडा बाई आर है, ये भी के लेमडा बाई आर है, ठीक है ना। अब हमें पता चल गया। अब क्या होगा जी, देखो तो क्या ये एक इस एक को कैंसिल कर देगा, तो ये खत्म हो गया भाई साहब, और ये एक इस एक को कैंसिल हुए, कर दिया ना कैंसिल। तो इधर की तरफ कितना आ गया, क्या ये टू ई आया, ई ई सबका मैंने वैल्यू लिया है, तो टू ई आया, और नीचे भी कितना आया, टू ई आया, नीचे भी टू ई आया, तो इधर की तरफ नेट हो जाएगा और वो कितना हो जाएगा, root two into two E, मतलब two root two के lambda by R is E net. अरे यही तो होगा ना आंसर, यही होगा आंसर, सिंपल सी बात है, ठीक है ना। तो आप इसको लिख लो। तो नेक्स्ट हमने रिंग से ही रिलेटेड एक क्वेश्चन लिया है। The, uh, thin semicircular ring of radius R has a positive charge Q distributed uniformly over it. The net field E at the centre O is, centre को ओ दिया है, डायग्राम ऐसे है, ये है डायग्राम, ठीक है ना। ये क्वेश्चन का ही पार्ट है। क्वेश्चन में इस पॉइंट को ओ दिया है, ये मैं नहीं ड्रॉ कर रहा हूँ, ठीक है ना। ये क्या है, क्वेश्चन का ही पार्ट है, क्वेश्चन में डायग्राम दिया हुआ है, ठीक है। और इस पे चार्ज क्या दिया है, क्यू दिया है। तो सिंपल सी बात है, सेमी सर्कल रहता है तो हम लोग क्या करेंगे, एंगल बाइसेक्टर से ड्रॉ कर लेंगे। तो नेट Electric Field किधर जाएगा जी, इधर की तरफ जाएगा। और लेमडा के टर्म में अगर आंसर लिखना चाहे तो मैं लिखूंगा टू के लेमडा बाई आर, क्योंकि इसमें रेडियस क्या दिया है, इसमें रेडियस क्या है जी, स्मॉल आर है, क्योंकि स्मॉल आर के टर्म में लिखा है Semicircular Ring of radius small R दिया हुआ है और पॉजिटिव चार्ज क्यू है, ठीक है ना। तो चलो हम लोग ये तो लिख दिए, हम लोग Electric Field लिख सकते हैं ना, Electric Field कितना लिख देंगे, ई वेक्टर में अगर लिखना है तो मैं लिख सकता हूँ टू के lambda by R minus J cap, ठीक है। तो two into one by four pi epsilon naught, ऐसा इसलिए करो क्योंकि आंसर में क्या है, फोर पाई एप्सिलॉन नॉट के टर्म में आंसर है, और लेमडा को भी हमें उड़ाना पड़ेगा क्योंकि आंसर क्या है, चार्ज के टर्म में है। तो लेमडा क्या होता है जी, charge by length, total charge by total length, क्योंकि यूनिफॉर्म distribution है। तो टोटल चार्ज तो क्यू है और टोटल लेंथ कितना है, पाई आर है, पाई इंटू आर, क्योंकि total length two pi R होता है तो Semicircle है, इसलिए पाई आर दे दूंगा हम, ठीक है ना। तो माइनस जे हो गया, ठीक है ना, पाई आर दे देंगे ना हम लोग। तो, तो देखो क्या होगा, टू ने टू को मार डाला और क्या होगा जी, हम्म, Q by two pi square, two pi, sorry two pi square epsilon naught R square, है ना, two into pi into pi pi square epsilon naught into R into R R square, minus यहाँ लिख दिया और ये जे कैप लिख दिया। So this is what Electric Field at centre O, ठीक है। अब देखो किसका कौन सा मैच करेगा जी, टू पाई स्क्वायर तो यहीं पे माइनस क्यू, तो ये हो गया आंसर, ठीक है ना। तो ये जो क्वेश्चन है ना, ये आया था आपको, हम्म, आप इसको इस टाइम के लिए JEE Main बोल सकते हो, ठीक है ना, 2010 में। हालांकि उस टाइम क्या नाम देता था जी हम लोग, ए आई ट्रिपल ई था, है ना, जिसको कि हम लोग जानते हैं किससे, JEE Main के नाम से जानते हैं, ठीक है ना। तो एक्चुअल में ए आई ट्रिपल ई 2010 में आया था। तो ऐसे सिंपल सिंपल क्वेश्चन से हमें तो आंसर ट्रांसफॉर्म करने आना चाहिए। तो चलिए हम लोग रिंग का भी कंप्लीटली हम लोग पीएचडी कर लिए। रिंग पे जितने तरह का स्पेशल हो सकता है, जितने तरह के क्वेश्चन हो सकते हैं, सारा कुछ हम लोग कर लिए, इससे बाहर कुछ नहीं आने वाला है। अब ऐसा करेंगे हम लोग Rod और रिंग को कंबाइन करके हम लोग Electric Field अब निकालने जा रहे हैं, ठीक है। चलो आप इसको लिखो अच्छे से। तो हमने दो प्रॉब्लम लिया है, अच्छे अच्छे प्रॉब्लम है ये, लेकिन हम लोग आसानी से कर सकते हैं इसको, ठीक है ना। बहुत आसान आसान प्रॉब्लम भी कह सकते हैं, ठीक है। हालांकि ये Irodov का प्रॉब्लम है, ये लैम्डा चार्ज डेंसिटी है ये, ठीक है ना, और इसका भी क्या है, लैम्डा चार्ज डेंसिटी है। इस तरह का ये शेप बना रहा है और ये पॉइंट है ओ, इस पॉइंट पे हमें Electric Field निकालना है। इसमें भी ये वाला पॉइंट क्या है ओ, इस पॉइंट पे हमें Electric Field निकालना है, ठीक है। तो निकाल सकता हूँ, एक बार आप ट्राई कर लो, पॉज करके निकालो। इस पॉइंट पे बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, प्लीज़ आप ट्राई करो अच्छे से, मन लगा के पॉज करो और ट्राई करो। अब करूँ मैं, चलो।
देखो इसमें हम लोग क्या करेंगे ना, इस क्वेश्चन को हम लोग कैसे करते हैं, तो हमें दिख रहा है कि एक क्या है, ये भी इन्फिनिटी तक गया है, ये भी इन्फिनिटी तक गया है, ठीक है ना। तो मैं यहाँ से लेके यहाँ तक ये जो Rod लूँगा और इसके एंड पे निकालना, तो हम कह सकते हैं क्या है, सेमी इन्फिनाइट है। यहाँ से लेके इधर इन्फिनिटी तक गया, इसके एंड पे निकालना तो सेमी इन्फिनाइट है। ये भी सिमिलरली ये भी क्या है, सेमी इन्फिनाइट है। और ये क्या है, ये तो क्या है, quarter Circle है भाई साहब, ठीक है ना। तो सेमी इन्फिनाइट के लिए, सेमी इन्फिनाइट के लिए हमने पढ़ा था कि इस पॉइंट पे Electric Field जो होता है इधर होता है और इधर होता है, और दोनों का वैल्यू क्या होता है, के लेमडा बाई आर होता है, ठीक है ना। और quarter Circle के लिए भी हमने पढ़ा कि के लेमडा बाई आर और के लेमडा बाई आर होता है। चलो ठीक है, तो इसके लिए एलिमेंट किधर होगा, आप एलिमेंट लिख लो, तो इसके लिए एलिमेंट किधर होगा, देखो इस पे एक एलिमेंट लोगे तो इधर की तरफ नेट देगा ये तो, तो एक कंपोनेंट इधर जाएगा और एक कंपोनेंट नीचे जाएगा। ओके ओके, अच्छा इसका करोगे तो, इसका करोगे तो किधर जाएगा जी, इस पे आप कोई एलिमेंट लो तो ये तो नेट इधर देगा, ये वाला नेट तो इधर देगा ना, तो इसका एक कंपोनेंट ऊपर जाएगा और एक कंपोनेंट इधर जाएगा। चाहे हम लोग उस कॉन्सेप्ट से भी कर सकते हैं, कौन सा कॉन्सेप्ट, परपेंडिकुलर होता है और एक पैरेलल होता है। तो इसके परपेंडिकुलर इधर गया और पैरेलल तो क्या होगा, इधर लेंथ बड़ा है तो इसके अपोजिट में, इसके लिए परपेंडिकुलर इधर की तरफ और लेंथ इधर की तरफ बड़ा है तो पैरेलल कंपोनेंट इसके अपोजिट में नीचे कह सकते हैं, ठीक है ना। Let's talk about this element. तो ये एलिमेंट जो है ना, ये एलिमेंट नेट इधर की तरफ देगा, तो इसका कंपोनेंट किधर किधर आएगा जी, एक इधर आएगा और एक इधर आएगा, है ना। आई बात समझ ना। तो अब आपको समझ में आ गया है क्या होगा, क्या होगा जी बताओ। तो ये जो होगा, एक कंपोनेंट देखो ऊपर में दो है नीचे में एक है, तो क्या मैं ऊपर में एक लिख सकता हूँ, एक कैंसिल कर दिया। वैसे ही राइट में दो है और इधर की तरफ एक है, तो एक कैंसिल करके राइट में एक हो जाएगा नेट, ठीक है। तो ये भी ई है और ये भी क्या है, ई है, तो इधर की तरफ कितना हो जाएगा, रूट टू ई, और where E is what, K lambda by R. तो इस पॉइंट पे जो Electric Field होगा इधर की तरफ root two K lambda by R, है ना। अगर आपको इस पॉइंट पे Electric Field वेक्टर में लिखना है तो वेक्टर में Electric Field क्या लिख सकते हो जी, तो आप लिख सकते हो K lambda by R I cap plus K lambda by R J cap. मेरी बात समझ में आई क्या? इस तरह से कर सकते हैं हम लोग। चलो इसके बारे में बात करते हैं। तो इसके बारे में बात करोगे तो देखो कह सकते हैं कि ये कॉम्बिनेशन किसका किसका है जी, तो Semicircle का और दो सेमी इन्फिनाइट का। इस पॉइंट से इधर इन्फिनिटी तक गया, इसके एंड पे निकालना, इसमें भी ऊपर की तरफ गया है और इसके एंड पे निकालना, तो ये भी सेमी इन्फिनाइट है, ये भी सेमी इन्फिनाइट है, और ये क्या है, Semicircle है, Semicircle है। ओके, तो देखो इसके लिए ये क-, ये वाला जो है ना किधर तरफ प्रोड्यूस करेगा जी, तो नेट तो इसका इधर तरफ होगा, चाहे हम कह सकते हैं इसके परपेंडिकुलर एक और एक पैरेलल एक, तो पैरेलल इसके अपोजिट में हो जाएगा, नीचे की तरफ हो जाएगा क्योंकि लेंथ इधर की तरफ बड़ा है। सिमिलरली इसके लिए अगर बात करोगे तो एक कंपोनेंट इधर की तरफ आएगा परपेंडिकुलर और एक कंपोनेंट किधर तरफ आएगा जी, नीचे की तरफ आएगा, ठीक है ना। एक परपेंडिकुलर इसके, इसके परपेंडिकुलर इधर तरफ होगा और एक पैरेलल वाला क्या होगा, लेंथ इधर बड़ा है तो नीचे में। और Semicircle कितना देता है जी, तो Semicircle तो आप क्या कर दोगे, एंगल बाइसेक्टर, और ये पॉजिटिव तो है, सब पॉजिटिव दिया है तो ऊपर की तरफ ही देता है कितना, टू के लेमडा बाई आर देता है। कितना देता है, टू के लेमडा बाई आर. तो मैं दो लाइन ड्रॉ कर दूं क्या, के लेमडा बाई आर और के लेमडा बाई आर का, ताकि हमें समझने में आसानी हो ज़्यादा अच्छे से, ठीक है ना। दो लाइन ड्रॉ कर दिया, डरना नहीं है। हमने क्या लिखा है, के लेमडा बाई आर, के लेमडा बाई आर, है ना। इधर की तरफ ये कितना दिया है जी, टू ई दिया है, where A is, where E is what, K lambda by R. तो देखो तो ई, ई, ये वाला, ये वाला कैंसिल हो गया, इधर दो, इधर दो कैंसिल हो गया, तो इस पॉइंट पे Electric Field क्या है, नेट जीरो है। तो इस सिस्टम के लिए नेट Electric Field यहाँ पर क्या है जी, जीरो है। इस, इस सिस्टम के लिए यहाँ पे क्या है, नेट Electric Field जीरो है। ओके, और यहाँ पे इस, इस पॉइंट पे Electric Field क्या है जी, नेट इतना है, ठीक है ना। तो इस तरह से हम लोग इस क्वेश्चन को करते हैं, आप अच्छे से लिखिए इसको, ठीक है। तो जैसा कि इस लेक्चर में हमने Electric Field intensity Rod के लिए देखा और Circular Arc के लिए इस पर बहुत सारे क्वेश्चंस किए, और लास्ट में Circular Arc और Rod के कॉम्बिनेशन से हमें Electric Field कैलकुलेशन हमने किया। तो स्पेशली अगर आप बोर्ड के लिए देख रहे हो तो ये लेक्चर मोर देन एनफ है। और इस लेक्चर में हमने JEE Main Advanced तक भी पढ़ाया है और NEET के लिए भी पढ़ाया है, और इससे रिलेटेड Rod और Ring के कॉम्बिनेशन से और भी कुछ अच्छे लेवल के क्वेश्चंस होते हैं जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उनके लिए मैं एक अलग सा लेक्चर आपको बना दूंगा, तो उसको आप अच्छे से देख लीजिए। और इस लेक्चर के देखने के बाद आप ये समझ जाइए कि आपको अच्छे से नोट्स बनाना। और मैं आपसे एक और रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अब हमारे पास electrostatics में जैसे जैसे हम लोग आगे बढ़ रहे हैं तो हमारे लिए फॉर्मूलाज का लिस्ट बढ़ते जा रहा है। तो आप ऐसा करिए कि एक फॉर्मूला कॉपी बनाइए जिसको हम लोग शॉर्ट नोट्स भी कहते हैं। तो शॉर्ट नोट्स तो अलग होता है, उसमें कॉन्सेप्ट्स लिखते हैं, छोटा-छोटा कॉन्सेप्ट लिख लेते हैं, इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट लिखते हैं। लेकिन एक आप फॉर्मूला कॉपी बनाइए, उस फॉर्मूले कॉपी में सिर्फ और सिर्फ फॉर्मूला लिखिए, ताकि हम लोग क्या होगा कि हम लोग को फॉर्मूला अगर रिवाइज करना होगा तो तुरंत उस कॉपी को पढ़ेंगे और हम लोग का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, रिवाइज हो जाएगा, ठीक है। तो आप इस, इस चीज़ को आप अच्छे से फॉलो कीजिए, क्योंकि हम लोग भूलते क्या हैं, फॉर्मूला ही भूलते हैं, कॉन्सेप्ट नहीं भूलते हैं। तो फॉर्मूला कॉपी एक अच्छे से बना लीजिए, क्योंकि आप जैसे जैसे लेक्चर्स आगे बढ़ेगा वैसे वैसे हम लोग का फॉर्मूला का लोड बढ़ते जाएगा। तो आप पैरेलल फॉर्मूला बनाते चलेंगे तो काफ़ी अच्छा रहेगा।
और इस लेक्चर में अगर आपको कोई भी डाउट है तो हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम पेज को फॉलो करके इस पर आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। इस पर आप पोस्ट कर दीजिए। So thank you so much for watching, all the best, take care.